Okay, so first of all आप सबका वेलकम है और स्टार्ट करने से पहले मैं कुछ बेसिक चीजें आप लोगों को बताना चाहूंगा। Social Media क्यों इंपॉर्टेंट है और क्यों आपको इस ट्रेनिंग को अच्छे से सुनना चाहिए, ध्यान से मेरी बातों को सुनना चाहिए, वो सब चीजें मैं आपको बताऊंगा। तो Social Media आज के टाइम पे जिस इंडस्ट्री के अंदर हम काम कर रहे हैं, तो आज के टाइम पे उसके अंदर जो सबसे इंपॉर्टेंट स्किल है वो शायद Social Media है, क्योंकि आज के टाइम पे हम सब लोग घर पे हैं और घर पे रह के काम करने के लिए आपको Social Media का नॉलेज होना बहुत इंपॉर्टेंट है आज के टाइम पे। चाहे आप किसी भी एज के हैं, किसी भी आ, कोई भी आपका जेंडर है, मैटर नहीं करता, आपको Social Media आना बहुत जरूरी है। अगर आपको Social Media आता है तो आप अपने घर पे रह के भी बहुत अच्छे से इस बिजनेस को कर सकते हैं। Social Media इंपॉर्टेंट क्यों है, जैसे मैं आपको एग्जाम्पल देता हूँ। जैसे मान लो कोई भी इंसान जो NETWORK MARKETING में आज 10-20 लाख रुपए कमा रहा है, तो आप देखेंगे कि उन्होंने इस इंडस्ट्री को 10 से 15 साल दिए हैं उस नेटवर्क को, उस टीम को बिल्ड करने के लिए। क्योंकि अगर मान लो उनको आज वो जयपुर में रहते हैं, उनको दिल्ली में टीम बनाना है तो उनको दिल्ली जाना पड़ेगा, वहां पे वो जाएंगे ट्रेवलिंग में 2-3 दिन उनके जाएंगे, फिर वहां पे वो कुछ लोगों से मिलेंगे, उनके थ्रू कुछ और लोगों से मिलेंगे, तो वो 10-15 लोगों को बिजनेस प्लान दिखाने के लिए उनके 10 से 12 दिन खर्च हो जाते हैं। पर अगर हम Social Media की बात करें तो मैं एक मिनट में दिल्ली के अंदर प्रोस्पेक्टिंग कर सकता हूँ, एक मिनट में मुंबई के अंदर प्रोस्पेक्टिंग कर सकता हूँ और एक साथ सैकड़ों लोगों को मैं बिजनेस प्लान बता सकता हूँ। तो Social Media एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो काम नॉर्मली लोग ऑफलाइन 10 से 15 साल में करते हैं, वो काम आप डायरेक्ट सेलिंग के अंदर 3 से 5 साल के अंदर कर सकते हैं, अगर Social Media को आप ढंग से यूटिलाइज करेंगे तो। तो मैं आपको सबसे पहले दिखाऊंगा कि आपको मुझे क्यों सुनना चाहिए और ये ट्रेनिंग को क्यों ध्यान से देखना चाहिए। तो मैं आपको सब चीजें अभी दिखाऊंगा, वीडियो अपना ऑफ करूंगा। तो पहले मैं दिखाता हूं आपको कुछ चीजें स्क्रीन शेयर करके। ओके, सो ये Vestige का अपना बोनस वाला सेक्शन होता है। तो जब मैंने इस बिजनेस को शुरू किया था तो उस टाइम पे पेंडेमिक का टाइम था, अप्रैल के अंदर मैंने शुरू किया था इस बिजनेस को 2020 के अंदर। उससे पहले मैं इस इंडस्ट्री के बारे में जानता था और मैं एक जॉब कर रहा था। तो अप्रैल में मैंने शुरू किया, फर्स्ट मंथ जब पेंडेमिक का टाइम था मैंने खुद का शॉपिंग किया और मुझे उनतीस रुपए थे वो मेरे अकाउंट के अंदर आए। उसके बाद में मैंने सेकंड मंथ काम किया, आपको मैं दिखाऊंगा मई के अंदर। तो मई के अंदर जो मेरा इनकम आया था वो तैंतीस सौ चार रुपए का आया था। और मेरे पास में अप्रैल के अंदर कोई भी लोग नहीं थे, जो भी 2-3 लोग पहले जिनको मैंने ज्वाइन करवाए थे वो भी छोड़ दिए थे पेंडेमिक की वजह से। तो कोई भी मेरे पास टीम नहीं थी, पूरी टीम मैंने प्रोस्पेक्टिंग करके Social Media के जरिए बनाई। उसके बाद में नेक्स्ट मंथ का थोड़ा सा मैं आपको इनकम दिखाऊंगा। यहाँ पे जो मेरा जून का थर्ड मंथ का इनकम था वो सात हजार रुपए का था। उसके बाद में जुलाई का जो इनकम था वो टेन थाउजेंड का था। और अगर मैं आपको दिखाऊं अगस्त का मेरा इनकम।
तो वो थर्टी सेवन थाउज़ेंड का था। यानी कि जो मैं जॉब से कमा रहा था उसका दुगना इनकम मैंने Vestige के अंदर मात्र पाँच महीने के अंदर पार कर दिया था, सिर्फ ऑनलाइन काम करके। आज भी मेरी टीम है ऑल ओवर इंडिया में, पंद्रह से ज्यादा स्टेट के अंदर आज मेरी टीम है, हर जगह पे नेटवर्क मेरा काम कर रहा है। तो वहां पे बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनसे मैं आज तक पर्सनली मिला नहीं हूँ, और मेरी टीम में सब लोग जो भी हैं वो सारे Social Media से हैं, किसी को भी मैं पर्सनली नहीं जानता हूँ, सारे लोग मुझे Social Media के थ्रू मिले हैं। तो कैसे आप भी यहाँ पे प्रोस्पेक्टिंग वगैरह कर पाएंगे, वो सब चीजें मैं आपको यहाँ पे शेयर करूंगा। तो आप यहाँ से जो हमारी मेन ट्रेनिंग है वो स्टार्ट होगी। तो just a second, okay. So social media जो होता है अपना Social Media यानी कि Facebook, instagram, WhatsApp, YouTube, Telegram, ये सब चीजें Social Media के अंदर आते हैं। और Social Media के चार बेसिक फंडामेंटल्स होते हैं जिनके ऊपर पूरा Social Media चलता है। तो अब चार पॉइंट्स होते हैं, उनको आप नोट डाउन करेंगे। मैं उनको फोर पी बोलता हूं। जैसे हम किसी कंपनी को जज करते हैं तो चार पी होते हैं उस कंपनी के, कि उसका प्रोफाइल कैसा है, प्रोडक्ट कैसा है, लोग कैसे हैं, ठीक है, ये सब चीजें पे आउट वगैरह हम देखते हैं। तो Social Media पे कोई भी पर्सन जिसके साथ आप बात करेंगे वो आपकी चार चीजें देखेगा, राइट। और वो चार चीजें आपको वहां पे स्ट्रोंग करनी है, उसको मैं फोर पी बोलता हूं। पहला पी होता है आपकी प्रोफाइल। जैसे आप फिजिकली किसी के सामने जाते हैं तो आप उसका चेहरा देखते हैं, उसके कपड़े देखते हैं, उसका बियर्ड वगैरह, हेयर स्टाइल वगैरह, शूज वगैरह देखते हैं, यानी कि उसकी फिजिकल पर्सनैलिटी को देखते हैं। वैसे ही जब आप Social Media पे काम करते हैं तो वहां पे भी आपकी एक पर्सनैलिटी होती है, उसको मैं बोलता हूं डिजिटल पर्सनैलिटी। तो आपकी जो डिजिटल पर्सनैलिटी है, प्रोफाइल होती है, उसको आपको स्ट्रॉन्ग बनाना है, जो कि हम आगे सीखेंगे कि प्रोफाइल कैसे स्ट्रॉन्ग बनाई जाती है। दूसरा जो पी होता है वो होता है पीपल, कि आप वहां पे कौन से लोगों को फ्रेंड बना रहे हैं Social Media पे। कहीं ऐसा तो नहीं है कि उन लोगों के साथ में कनेक्टेड है जो सिर्फ धर्म और राजनीति की बातें करते हैं, या फिर वो फालतू की चीजें करते हैं, या फिर कहीं ऐसे लोगों के साथ में कनेक्टेड तो नहीं है जो जिनका फ्रेंड होने का कोई वैल्यू नहीं है, कोई मतलब नहीं है। तो वहां पे कैसे लोग आपको ढूंढने चाहिए, किन लोगों से बात करना चाहिए, वो सेकंड पी हम जानने की कोशिश करेंगे। और तीसरा जो पी होता है वो होता है कि आप वहां पे क्या कंटेंट डालते हैं, जिसको पोस्ट बोलते हैं हम। क्या पोस्ट क्या करते हो वहां पे, स्टोरी पे क्या लगाते हो। कहीं ऐसा तो नहीं है कि आप भी चुटकुले रील्स बना के डाल रहे हो, ऐसे ही अलग डायलॉग्स के ऊपर, गानों के ऊपर, ऐसी चीजें आप नहीं कर रहे हो, धर्म रिलेटेड पोस्ट नहीं कर रहे हो, तो कैसी पोस्ट करनी चाहिए, तीसरा पॉइंट हम वो सीखेंगे। और जो फाइनल पॉइंट है जो सब कोई जानना चाहता है, ये तीन पॉइंट तो कहीं ना कहीं से ढूंढ के हर कोई कर लेता है, पर चौथा जो पॉइंट है जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है वो होता है प्रोस्पेक्टिंग, कि बात क्या करना है, एग्जैक्ट क्या बोले किसी को कि सामने वाला आपकी बातों में इंटरेस्ट ले। सो वो चार चीजें आज मैं आपको यहाँ पे शेयर करूंगा। तो अब आपको जो भी चीजें देखनी है वो मेरी स्क्रीन पे देखनी है, आपको मेरा वीडियो दिखाई नहीं देगा, सिर्फ मेरा स्क्रीन दिखाई देगा, और हम जो भी चीजें सीखेंगे वो प्रैक्टिकली सीखेंगे, ठीक है। मैं सिर्फ आपको बोलूंगा नहीं, सब कुछ दिखाऊंगा और स्टेप बाय स्टेप आपको देखते जाना है। सो सर एक बार मुझे कंफर्म कर दीजिए आपको मेरा स्क्रीन शेयर हो रहा है।
यस सर हो रहा है।
ओके, ठीक है। सो, मैं आपको सबसे पहले Facebook आप सब लोग चलाते होंगे तो कुछ चीजें मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले आपके पास में Facebook का ऑफिशियल ऐप होना चाहिए। कुछ लोग गूगल क्रोम में चलाते हैं तो उसमें नहीं चलाना है। कुछ लोग चलाते हैं Facebook लाइट वाले ऐप के अंदर, तो लाइट वाले ऐप में भी आपको नहीं चलाना है। आपको जो Facebook चलाना है वो चलाना है Facebook का जो बड़े वाला ऐप है उसके अंदर। instagram का भी ऑफिशियल ऐप होना चाहिए। कुछ लोग पहली बार नाम सुन रहे होंगे instagram का। आप गूगल पे प्ले स्टोर पे आपको मिल जाएगा। आपको Facebook, instagram, मैसेंजर, व्हाट्सएप तो सबके पास होता है, Telegram, ये सब चीजें आप अपने फोन में डाउनलोड करके रखें, आपको बहुत सारी Leads जनरेट करके देंगे। अभी तक आप अपने फोन के अंदर Facebook, instagram को एंटरटेनमेंट के लिए यूज करते थे, पर आज हम जानेंगे कि कैसे आप बिजनेस कर सकते हो Facebook और instagram के थ्रू और लाखों रुपए का बिजनेस आप यहाँ से बना सकते हैं। सो, Facebook पे आपका प्रोफाइल पे आपको जाना है। वहां पे आप यहाँ पे देखो थ्री डॉट्स बने हुए हैं, आपको इन थ्री डॉट्स पे क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो एडिट प्रोफाइल का ऑप्शन आपको वहां पे मिलता है। तो मैं आपको बता रहा हूं कि कैसे अपनी प्रोफाइल आप स्ट्रोंग बना सकते हैं। वो पहला आप यहां से मेरे से समझिए। तो सबसे पहली फोटो ऊपर ही ऊपर आपको ऑप्शन मिलेगा प्रोफाइल पिक्चर, ठीक है, ये आपका मेन फोटो होता है। तो बहुत सारे लोग यहाँ पे शर्टलेस फोटो लगा देते हैं, या कोई शायरी लगा देते हैं, या कोई चुटकुले लगा देते हैं, या फिर किसी मोटिवेशनल स्पीकर का फोटो लगा देते हैं। वहां पे आपको प्रोफाइल पिक्चर पे खुद की फोटो लगानी है, और अगर आप खुद की फोटो यूज नहीं करते हैं तो कोई प्रोफेशनल फोटो वहां पे आप ऐड करिए। हो सकता है अपने सीनियर की आप ऐड कर दें। जो फीमेल्स होती हैं वो खुद की फोटोज यूज नहीं करती हैं, तो आप किसी अपने जो सीनियर फीमेल लीडर है लीडर है उनकी फोटो आप यूज कर सकते हैं। अगर आपको फैमिली से रेस्ट्रिक्टेड है कि आप फोटो यूज मत करिए अपनी Social Media पे, कुछ फीमेल्स मेरी टीम में ऐसी हैं, तो आपको क्या करना है, जो भी लोग खुद की फोटो लगाते हैं उनको मैं बोल रहा हूं कि आपको खुद की प्रोफेशनल फोटो लगानी है। प्रोफेशनल से मेरा मतलब ये नहीं कि आप कोट पैंट पहन के ही लगाएं, आप सादा सिंपल जो फॉर्मल कपड़े होते हैं वो पहन के फोटो क्लिक करें। सेल्फी नहीं होनी चाहिए, एक चीज ध्यान रखिए, सेल्फी नहीं लगानी है। जो बैक कैमरे से जो फोटो होगी वो आपको वहां पे लगानी होती है, और ऊपर के हिस्से की फोटो लगाएं, ठीक है, प्रोफेशनल फोटो होनी चाहिए। दूसरी चीज आती है आपकी कवर फोटो। अब कवर फोटो में कुछ लोग शायरी या मोटिवेशनल कोट्स वगैरह लगा के रखते हैं, तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा यहाँ पे जो भी आपका कवर फोटो है वहां पे टीम दिखना चाहिए। टीम से क्या होता है, जब कोई आपका प्रोफाइल देखेगा ना तो उसको एक स्ट्रेंथ फील होता है वहां पे कि यार ये मतलब कोई छोटा मोटा इंसान नहीं है, कोई प्रोफेशनल इंसान है, और उसको एक स्ट्रेंथ सा नजर आता है वहां पे। तो कवर पे आपको जो फोटो डालनी है वो ऐसी फोटो डालो कि जहां पे आप बहुत बड़ी मीटिंग दे रहे हो, या फिर आपने कोई अपनी टीम की पर्सनल मीटिंग की है, तो ऐसी कोई भी आपके पास में प्रोफेशनल फोटो है, आप, आपको कहीं पे कोई अवार्ड मिला है तो वहां पे गैदरिंग दिख रही है, आपके साथ में लोग दिख रहे हैं, तो ऐसी फोटो आप वहां पे लगाइए। अब कुछ सब लोग तो जैसे मैं जो ट्रेनिंग दे रहा हूँ ना, वो लोअर जो नए नए लोग ज्वाइन हुए हैं, जिनको पता नहीं है, जो पैसा इन्वेस्ट नहीं कर सकते, उन लोगों के हिसाब से कर रहा हूँ। क्योंकि आज अगर कोई भी जिसके पास पैसा होगा वो तो लीड्स, पेड लीड्स भी जनरेट कर सकता है, पैसा देके भी, एड चला के भी जनरेट कर सकता है। पर जो मैं आपको ट्रेनिंग दे रहा हूँ एक बेसिक, आपके पास में अगर पैसा नहीं है, पैसा आप Social Media पे खर्च नहीं कर सकते, तो उसके हिसाब से दे रहा हूँ। क्योंकि मेरे पास में भी पैसे का प्रॉब्लम था, तो मैंने ये तरीके निकाले थे कि कैसे बिना पैसा इन्वेस्ट किए Social Media पे सिर्फ काम करके लीड्स ली जा सकती हैं और एक्चुअल लीड्स ली जा सकती हैं, वो मैं आपको यहाँ पे बताऊंगा। कुछ लोग पैसा लगा के लीड्स जनरेट करते हैं जो कि बहुत गलत है। उसके अंदर आधी लीड्स तो आपकी लीड्स होती ही नहीं है। कुछ लोग तो मजे लेने के लिए नंबर डा, डाल देते हैं वहां पे, वहां पे आपको बहुत कम रिजल्ट्स आते हैं। पर जो तरीका मैं आपको बताऊंगा उससे आपको बहुत अच्छे रिजल्ट्स आएंगे। तो कवर पे अगर मान लो आपके पास में ऐसी फोटो नहीं है तो आप अपने सीनियर का फोटो यूज कर सकते हैं, कोई जिसमें बहुत सारी गैदरिंग दिख रही हो ऐसी फोटो। तीसरी चीज आती है बायो। ठीक है, बायो तीन चीजों से मिलके बना होता है। पहला होता है कि आप कौन है, दूसरा आप किस तरीके के इंसान हैं, और तीसरा होता है कि आप लोगों के लिए क्या कर रहे हैं। बायो तीन चीजों से मिलके बना होता है। आप कौन है, आप किस तरीके के इंसान हैं। जैसे मैंने लिखा कि मैं डिजिटल नेटवर्कर हूं और मैं ड्रीमर टाइप का इंसान हूं और मैं लोगों को इन्फ्लुएंस कर रहा हूं अच्छी जिंदगी जीने के लिए। ठीक है, तो आप भी अपना इस तरीके से एक बायो बनाइए कि आप कौन हैं, आप किस तरीके के इंसान हैं, और लास्ट में ऐड करिए लास्ट की लाइन में कि आप लोगों के लिए क्या कर रहे हैं। ये तीन चीजें आपके बायो में होनी चाहिए। ओके, अगली ऑप्शन आता है डिटेल्स वाला। ठीक है, तो यहाँ पे आप ऐड कर लीजिए। आप Vestige को कुछ लोग हाइड रखते हैं, तो आप चाहें तो उसको हाइड रख सकते हैं, दिखाने का जरूरत नहीं है, और आप चाहें तो दिखा भी सकते हैं, उससे इतना फर्क नहीं पड़ता। आप कभी भी ये ना सोचे कि यार मैं लोगों को बोलूंगा कि मैं Vestige करता हूं तो लोग मुझसे बात नहीं करेंगे। मैं तो बात ही Vestige का लेके करता हूँ। सामने वाले को पहली चीज ही यही पूछता हूँ कि आप Vestige के बारे में जानते हैं। तो देखो, जिसको करना होगा ना वो जान के भी आएगा, और जिसको नहीं करना होगा वो उसको आप चाहे कैसे भी बुला लो वो नहीं ज्वाइन करेगा। तो अब Vestige यहाँ पे चाहे तो दिखा भी सकते हैं, नहीं चाहे तो नहीं भी दिखा सकते हैं। अपनी सारी बेसिक डिटेल आप ऐड कर ले, आप कहाँ से पढ़े हैं, जो भी आपका सिटी वगैरह है। अब बहुत सारे लोग यहाँ पे बहुत सारी चीजें डाल डाल देते हैं, बहुत कुछ चीजें यहाँ पे लिख देते हैं, तो वो बहुत सारी नहीं लिखना है, बस बेसिक बेसिक जो एक्चुअल चीजें हैं वो लिखिए। ठीक है, यहाँ पे अगला ऑप्शन आता है हॉबीज का। हॉबी यानी कि आप जो चीजें आपको खुद को पसंद है वो डालिए। अब मैं कुछ लोगों का देखता हूं कि वो यहाँ पे 20-25 हॉबी डाल देते हैं, वो करते चाहे एक भी नहीं है पर 20-25 डाल देते हैं। तो आपको ऐसा नहीं करना है, आपको जो बेसिक आपको खुद को पसंद है 4-5 या लास्ट 7 हॉबी आप डालिए, 7 से ज्यादा मत करिए, वो हॉबीज आपको यहाँ पे ऐड करनी है। फीचर्ड का ऑप्शन आजकल Facebook ने चेंज कर दिया है, तो इसका इतना रोल रहा नहीं है आज के टाइम पे। फिर भी अगर आप यहाँ पे ऐड करना चाहें तो यहाँ पे आप फोटोज ऐड कर सकते हैं अपनी, पर ये अभी इतना काम का नहीं है तो इसको आप ना ही ऐड करें तो बेटर रहेगा।
उसके बाद में ऑप्शन आता है लिंक्स वाला। तो यहाँ पे लिंक में आपका instagram अकाउंट आप ऐड कर लीजिए, Facebook ऐड कर लीजिए, आपका व्हाट्सएप, जैसे आप एडिट अबाउट पे जाएंगे तो आपको सब चीजें यहाँ पे ऐड करने का ऑप्शन मिलेगा, अपने मोबाइल नंबर वगैरह, instagram अकाउंट नंबर वगैरह, ठीक है, जो भी चीजें आप यहाँ पे डाल सकते हैं, ये चीजें एडिट कर सकते हैं। तो ये होता है आपका बेसिक प्रोफाइल पे जो चीजें चेंज करना है वो। पर अपना मेन काम ये नहीं है, मेन काम है ये आपका प्रोफाइल आ गया, ये तो आप अपडेट कर लेंगे। अपडेट करने के बाद में आपको कुछ चीजों पे ध्यान देना है। जैसे आपकी फोटोज होती हैं Facebook पे, आप देखो किसी भी सेलिब्रिटी की प्रोफाइल पे आप जाओ, वो क्या करता है, अपनी पुरानी चीजें, पुरानी फोटोज हटाता जाता है और सिर्फ नई चीजें रखता है, नए प्रोजेक्ट्स के बारे में रखता है। आप किसी के भी सेलिब्रिटी की प्रोफाइल पे जाओ, वो पुरानी चीजों को हटाता रहता है। ऐसा क्यों करता है? क्योंकि आप आज प्रेजेंट टाइम में जो चीजें कर रहे हो, प्रेजेंट टाइम में जो इंसान हो, आप वो चीजें लोग आज के टाइम पे लोगों को दिखाते हैं। तो मैं आपको ये बोलूंगा कि जो आपने अपनी पुरानी फोटोज जो अनप्रोफेशनल है, मतलब सब नहीं हटानी है, जो अनप्रोफेशनल है, जो मतलब जैसे अगर आप एक फीमेल है तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप ऐसी फोटोज अपने Social Media पे रखें, क्योंकि देखो आप लोगों से बात करेंगे Social Media पे तो अच्छे लोग भी मिलेंगे और बहुत बुरे लोग भी मिलेंगे। तो आपकी फोटोज इस तरीके से होनी चाहिए कि सामने वाला उनको देखे तो वो प्रोफेशनल फील करे, ठीक है, उसको प्रोफेशनल फील आना चाहिए। तो आपको यहाँ पे सिर्फ अपनी प्रोफेशनल फोटो रखनी है, जो आपने चुटकुले, शायरी, धर्म, राजनीति की फोटोज पहले अपलोड की हैं, सबको डिलीट कर दीजिए, क्योंकि ओके
दीपेन जी आपकी वॉइस नहीं आ रही है।
जी सर, अभी क्लियर है सर?
हाँ अभी ओके।
ओके, सो बिजनेसमैन वो होता है जो सभी रीजन्स को, सभी धर्मों को, सभी लोगों को साथ लेके चलता है। एक बिजनेसमैन जो होता है ना, वो किसी पर्टिकुलर धर्म या इस पे कैटेगरी पे फोकस नहीं करता है। तो हमें ऐसी कोई भी फोटो पोस्ट नहीं रखनी है जो एक पर्टिकुलर धर्म, राजनीति इनके लिए हो। और अपनी जो पुरानी फोटोज है वो आप यहाँ से हटा दीजिए। और अगर आप में से कुछ लोग जो स्टूडेंट्स हैं, जैसे मैं जब बिजनेस में आया था तो मैं स्टूडेंट था, तो मैं एक बच्चे की तरह दिखता था, तो मेरे बीएड भी नहीं आई थी, तो लोग सोचते थे कि यार ये बच्चा ये हमें क्या बिजनेस बताएगा। तो Social Media पे आप अपनी मैच्योर्ड जो फोटोज हैं वो ही रखें। अगर आप अनमेच्योर दिखते हैं, बच्चे की तरह दिखते हैं, तो अपनी फोटोज अपलोड करना कम रखें। और आपको डिलीट नहीं करनी है फोटोज, मैं आपको बताता हूँ, जैसे कि कोई भी आपकी फोटो है तो आप उसको डिलीट नहीं करना चाहते हैं तो एक ऑप्शन आता है यहाँ पे, इन तीन डॉट पे आप क्लिक करेंगे तो उसकी प्राइवेसी आप चेंज कर ले, उसको ओनली मी कर लें। ओनली मी कर लेंगे तो उसको सिर्फ आप ही देख पाएंगे, बाकी लोग नहीं देख पाएंगे। सो ये कुछ बेसिक प्रोफाइल पे चीजें आपको सही करनी है। उसके बाद में क्या होता है कि जैसे प्रोफाइल होती है तो उस पे सिर्फ आपकी ही आपकी पोस्ट आनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि उस पे किसी और की पोस्ट आ रही है, आपकी प्रोफाइल है तो आपकी ही आपकी पोस्ट आनी चाहिए, या फिर कुछ ऐसी फोटोज आनी चाहिए जिसमें आप हो और आपको किसी ने टैग किया है। अब देखो कुछ लोगों की प्रोफाइल पे क्या होता है, मैं आपको थोड़ा सा दिखाऊंगा यहाँ पे।
जस्ट ए सेकेंड। ऐसे कुछ लोगों की प्रोफाइल पे आप जाएंगे तो अभी मेरे को मिल नहीं रहा है तो हम टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, बट कुछ लोगों की प्रोफाइल पे आप जाते हैं ना तो आपको वहां पे दूसरे लोगों की पोस्ट मिलती है। जैसे आप खुद तो धर्म और राजनीति वाली पोस्ट नहीं करते हो, पर कुछ लोग करते हैं और आपको टैग कर देते हैं, जिससे आपकी प्रोफाइल पे वो दिखाता है, तो उससे गलत इंपैक्ट पड़ता है। तो आपको क्या करना है, उस ऑप्शन को, जैसे जो भी पोस्ट दूसरे लोगों ने की है और आपकी प्रोफाइल पे दिखा रही है, तो आपको इन थ्री डॉट पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पे रिमूव टैग का ऑप्शन आएगा। इस पे तो नहीं आ रहा है, लेकिन उस पे आएगा जो पोस्ट किसी और ने कर रखी है, उससे आप अपना टैग है वो रिमूव कर दीजिए। तो ये आपकी प्रोफाइल पे सिर्फ आपकी ही आपकी पोस्ट होनी चाहिए और या फिर आपके जो सीनियर्स हैं या टीममेट्स हैं उनकी पोस्ट होनी चाहिए, उसके अलावा किसी और को टैग नहीं करना है। तो उसके लिए एक सेटिंग आती है, उसको आप चेंज कर ले अपने उसके अंदर। मैं आपको बता देता हूँ, सेटिंग्स में आप जाएंगे तो सेटिंग पे आपको क्लिक करना है और नीचे नीचे जाना है। आपको वहां पे एक ऑप्शन मिलेगा प्रोफाइल एंड टैगिंग का, आपको उस ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही उस ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे तो आपको नीचे नीचे जाना है, आपको ये दो ऑप्शन को ऑन कर लेना है। जो रिव्यू वाले ऑप्शन है उनमें दोनों को ऑन कर लेना है, इन दोनों ऑप्शंस को आपको। तो आपका जो फिर आपको आगे से कोई भी टैग करेगा तो वो पहले परमिशन लेगा आपसे, तभी टैग कर पाएगा। तो ये बेसिक है Facebook का। और आपकी यहाँ पे जो भी पोस्ट आपने अनप्रोफेशनल कर रखी है उन सबको आपको डिलीट कर देना है, ठीक है, इसका आपको ध्यान रखना है। सो ये Facebook के बारे में था। अभी चलते हैं हम instagram पे। तो instagram बहुत सारे लोग I know नहीं चलाते होंगे, तो आपको क्या करना है, आप instagram अगर नहीं चलाते हो तो डाउनलोड करना है, Facebook से डायरेक्ट लॉगिन हो जाता है। इस तरीके का इंटरफेस, नीचे चार ऑप्शन आते हैं आपको, पांच, तो जो लास्ट वाला ऑप्शन है वहां पे क्लिक करना है और वहां पे आपको मिलेगा आपका instagram प्रोफाइल। तो सबसे पहले एडिट प्रोफाइल का ऑप्शन है, यहाँ पे देखिए आप एडिट पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे समझने वाली चीजें हैं, थोड़ा सा ध्यान से सुनिएगा। फेस, यहाँ पे जो फोटो है वो प्रोफेशनल फोटो आपको लगानी है, फर्स्ट पहली चीज फोटो चेंज करना है। दूसरी चीज है कि आपका जो नाम है यहाँ पे रियल नेम ही आप लिखें। कुछ लोग कुछ भी लिख देते हैं, स्मार्टी राहुल या क्यूट या डेविल क्वीन, ऐसे कुछ नाम रखेंगे अजीब और गरीब। जो आपका रियल नेम है, जो आपके मम्मी पापा ने दिया है ना, वो रियल नेम आप वहां पे रखिए। बहुत प्यार से रखा है अपने घर वालों ने, तो अपना रियल नेम आप वहां पे रखिए। दूसरा ऑप्शन आता है यूजर नेम। तो यूजर नेम में आपको बहुत यूनिक सा यूजर नेम खुद के लिए खोजना है। जैसे आपका नाम है राहुल कुमार कुमावत, आपका नाम है, तो पूरा यूजर नेम नहीं लिखना है कि राहुल कुमार कुमावत चौरासी पांच सौ साठ, इतना बड़ा यूजर नेम नहीं रखना है। आपको छोटा सा यूनिक सा यूजर नेम रखना है, जैसे कि मेरा है, शाहरुख खान का है I am S R K, ठीक है, सलमान खान का है, शायद कुछ ऐसा है। तो जो भी आपका छोटा सा, जैसे आपका नाम अजय है तो लिखिए I am Ajay, the real Ajay, तो ऐसा यूनिक सा यूजर नेम आप बनाइए। ये आपको instagram बताएगा कि ये अवेलेबल है कि नहीं है, जो अवेलेबल होगा उसको आप चूज कर लीजिएगा। तो यूजर नेम बहुत छोटा और यूनिक होना चाहिए। उसके बाद में आप अपने व्हाट्सएप का लिंक यहाँ पे डाल सकते हैं, या फिर आप कोई गूगल फॉर्म वगैरह फिल करवाते हैं तो उसका लिंक यहाँ पे देख सकते हैं वेबसाइट वाले में। और तीसरी चीज वही अपना बायो, तो यहाँ पे Facebook से थोड़ा ज्यादा लिखने का ऑप्शन मिलता है, तो आप और भी चीजें ऐड कर सकते हो यहाँ पे। आ, आप कौन हो, आप किस तरीके के इंसान हो और आपको क्या पसंद है, और लास्ट में आप लोगों के लिए क्या कर रहे हैं, तो ये चीजें आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं बायो के अंदर, ठीक है। और ये अगर आप शुरू में मैं आपको बोलूंगा कि आप जो instagram पे अपना अकाउंट है वो प्राइवेट रखें, क्योंकि उससे क्या है थोड़े से आपके फॉलोअर्स बढ़ेंगे तो लोगों से आप बात करोगे। जैसे आपने किसी को बोला बिजनेस, मैं एंटरप्रेन्योर हूँ या फिर मैं कुछ ऐसा कर रहा हूँ, लोगों की हेल्प कर रहा हूँ, तो लोग आपकी प्रोफाइल देखते हैं, यार तूने 500 लोगों का फॉलो कर रखा है, तेरे को 50 लोग फॉलो करते हैं, तो किस चीज का एंटरप्रेन्योर है। तो प्राइवेट प्रोफाइल रखना है और उससे आपके थोड़े फॉलोअर्स बढ़ेंगे, उसके बाद में आप उसको पब्लिक कर सकते हैं। तो यही आपको ऑप्शंस मिलेंगे instagram पे। यहाँ पे कुछ सेटिंग वगैरह आपको करनी होती नहीं है, सब कुछ सही होता है। बस जो भी अनप्रोफेशनल पोस्ट आपने कर रखी है, जो काम की पोस्ट नहीं है, धर्म राजनीति वाली, वो सब पोस्ट आपको यहाँ से हटा देनी है। सिर्फ प्रोफेशनल और अच्छी पोस्ट आपको यहाँ पे रखनी है। सो, जो हमारा पहला पॉइंट है वो हमने यहाँ पे क्लियर किया है कि प्रोफाइल कैसा होना चाहिए और कैसे उसको अपडेट करना है, ठीक है। अब हम दूसरे पॉइंट पे मूव करेंगे और दूसरा जो पॉइंट है वो है पोस्ट, कि पोस्ट कैसी करनी है। ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है और यहाँ पे इंसान को खुद का दिमाग लगाना पड़ता है कि पोस्ट किस तरीके की करनी है और क्या पोस्ट करना है, क्या चीजें वहां पे शेयर करनी है, ठीक है। तो आपका जो Facebook अकाउंट है, जो instagram अकाउंट है, वहां पे आप खुद की फोटोज डाल सकते हैं, पर खुद की वो फोटोज डालें जो थोड़ी प्रोफेशनल है। जैसे आप पहले तो कोई भी फोटो अपलोड कर देते होंगे, पहले तो कुछ भी आप वहां पे डाल देते होंगे, पर अभी आपको क्या करना है, Facebook और instagram पे अपनी वही फोटो अपलोड करनी है जो प्रोफेशनल है, ठीक है। देखो पोस्ट और स्टोरी दो चीज होती है, एक तो स्टेटस लगाने का ऑप्शन होता है, एक पोस्ट करने का ऑप्शन होता है। तो पोस्ट में आप वो डालते हैं जो आप कर रहे हैं अपनी लाइफ के अंदर, ठीक है, अपने ड्रीम्स के लिए, और स्टोरी पे आप वो चीजें शेयर करते हैं जो आप अपनी डेली लाइफ में कर रहे हैं कि आपने आज अपने सपनों के लिए क्या किया, वो आपको स्टोरी पे डालना है। और जो आप आपका मेन काम है वो आपको पोस्ट में दिखाना होता है। स्टोरी पे आप कुछ भी शेयर कर सकते हैं कि आप आज क्या किया, आपने कौन सी मीटिंग अटेंड की, वो सब अपने स्टेटस पे डालो, वो पोस्ट मत करो। और जो मेन चीजें आपने कोई मीटिंग किया, बड़ा ऑफलाइन मीटिंग किया, या फिर जो अचीवमेंट्स हुई आपकी टीम में, वो सब चीजें आप यहाँ पे शेयर कर सकते हो। तो किस तरीके की पोस्ट करनी है मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले खुद की फोटोज करो, ठीक है। कैसे करना है, क्या करना है, वो मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। यहाँ पे कुछ लोग पता नहीं है, मतलब पता होता है पर सही तरीका नहीं पता होता है। तो पोस्ट करने के लिए सबसे पहले यहाँ पे क्लिक करो और जो भी आपको फोटो, जो भी चीजें आपको अपलोड करनी है, तो मैं कोई भी फोटो ले लेता हूँ। लेट सपोज मैंने ये फोटो सेलेक्ट कर लिया, ओके। अब सबसे पहले चीज देखनी है, यहाँ पे पब्लिक होना चाहिए, इसको पब्लिक रखना है हमेशा, ठीक है। एल्बम वगैरह कुछ ऐड मत करो, सिंपल रखो। अब आपको सबसे पहली चीज जो करनी होती है, आपको कैप्शन डालना होता है। अब मैं बहुत सारे लोगों का कैप्शन देखता हूं कि वो बहुत बड़ा सा लिख देते हैं, मतलब बहुत सारे लोग जो पोस्ट करते हैं वो बहुत बड़ा सा लिख देते हैं अपने कैप्शन के अंदर। आपको कैप्शन दो लाइन का डालना है, लास्ट तीन लाइन हो सकते हैं, छोटा सा लिखिए नॉर्मल पोस्ट के अंदर। और अगर कोई स्पेशल पोस्ट है तो उसमें आप बड़ा लिख सकते हैं, पर नॉर्मल पोस्ट में दो से तीन लाइन का कैप्शन लिखिए आप। दूसरी चीज, जैसे आप यहाँ पे, जैसे यहाँ पे मैं आपको वैसे ही डाल के बताता हूँ,
साउंड फिर से बंद हो गई है आनी।
नहीं नहीं आएगी। सो, आपको क्या करना है, जो भी आप कैप्शन वहां पे डालना चाहते हैं तो वो छोटा सा कैप्शन आपको लिखना है, दो से दो से तीन लाइन का।
सर आप।
ओके, दो से तीन लाइन का कैप्शन आपका होना चाहिए। उसके बाद में आपको वहां पे कुछ हैशटैग ऐड करना होता है, तो मैं आपको थोड़ा सा करके बताता हूँ। एरो ये मूव नहीं हो रहा है, एक मिनट। ओके, तो दूसरी जो चीज होती है, आपको यहाँ पे कुछ हैशटैग वगैरह डालने होते हैं। जस्ट अ सेकेंड,
हैश का ऑप्शन जो है वो एस पे आ रहा है।
नहीं सर ये मूव नहीं हो रहा है आइकन, एक मिनट।
ये मोनी हो गया, एस को आप लॉन्ग प्रेस कर दीजिए, हैश लिखा जाएगा।
ठीक है, यहाँ से हो नहीं रहा है तो मैं आपको यहाँ से करके बताता हूँ। आपको कुछ हैशटैग डालने होते हैं, तो सबसे पहले आप जो हैशटैग यहाँ पे डालेंगे, तो जैसे आप कुछ भी डाल सकते हैं, जैसे कुछ मैं बेसिक आपको बताता हूँ जो आप यूज कर सकते हैं नॉर्मली। ठीक है, कुछ भी आप अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं। दो हैशटैग अपने आप कॉमन रखें जो आप हमेशा यूज करेंगे। ठीक है, जैसे मैं कुछ कॉमन रखता हूँ, ये मेरे चार हैशटैग है वो कॉमन है। उसके बाद में मैं डालता हूँ यहाँ पे जो पोस्ट मैंने किया है उससे रिलेटेड, जैसे यहाँ पे फ्रीडम की बात हुई है तो मैं डाल दूंगा हैशटैग फ्रीडम। ठीक है, तो ये पोस्ट में से आपको दो हैशटैग चुरा लेने हैं, दो तीन आपको खुद के रखने हैं, और एक आपका जो instagram का यूजर नेम है उसका हैशटैग आप वहां पे यूज करें। ये बहुत ही डिटेल चीज है। उसके बाद में आपको ऑप्शन मिलता है यहाँ पे टैग करने का। तो आप पे से कुछ लोग टैग तो करते हैं, पर उन लोगों को टैग करते हैं जो लोग ऑलरेडी आपके बिजनेस में होते हैं, या फिर अपने अपलाइन को टैग करते हैं। आप अपनी पोस्ट में उन लोगों को टैग करो जिन लोगों को आप अपने बिजनेस में लाना चाहते हो। जो ऑलरेडी आपके बिजनेस में है उनको टैग मत करो। जो नए लोग हैं जिनको आप बिजनेस में लाना चाहते हो उन लोगों को आप टैग करिए। तो एक, एक पोस्ट में आप पचास लोगों को टैग कर सकते हैं। तो जो भी लोग जिन नए नए आपके फ्रेंड्स बने उनको आप टैग करिए ताकि वो आपकी पोस्ट देख पाए। उसके बाद में यहाँ पे एक्टिविटी वाला ऑप्शन मिलता है, तो इसमें आप हैप्पी, एक्साइटेड, ग्रेटफुल और भी ऑप्शन मिलते हैं, पर जो मेरा फेवरेट है वो मैं एक्टिविटी में चूज करता हूँ। फीलिंग्स वाले में नहीं, एक्टिविटी वाले में जाना है। यहाँ पे लुकिंग फॉर पे जाना है और यहाँ पे मैं टाइप करता हूँ। ठीक है, तो ये भी देखो थोड़ा सा यूनिक सा ये बन जाता है, लुकिंग फॉर द ड्रीमर्स। ठीक है, और यहाँ पे आप लोकेशन डाल सकते हैं, जो भी आपका लोकेशन है, जैसे मैंने ये डाल दिया, और यहाँ से आप पोस्ट कर सकते हैं। तो ये प्रोसीजर होता है पोस्ट करने का। अब जो कैप्शन है वो आपको कैसे लिखना है और क्या लिखना है मैं आपको बता देता हूँ। बहुत सारे लोग बहुत बड़ा सा कैप्शन लिखते हैं, आपको बड़ा सा कैप्शन लिखना अवॉइड करना है। आपका जो कैप्शन है वो दो से तीन लाइन का होना चाहिए। उसके बाद में कैप्शन आप अपनी लोकल लैंग्वेज में लिखिए। ऐसा नहीं है कि आपके जो भी लोग फ्रेंड बने हुए हैं Facebook पे उनको आप इंग्लिश में डाल रहे हैं और उनको इंग्लिश समझ में ही नहीं आता है, वो Hindi समझते हैं तो Hindi में कैप्शन डालिए। क्या आप इससे एग्री करते हैं? Hindi में लिखिए। ठीक है, आपको जो लोग आपके Facebook पे हैं और वो जो भाषा समझते हैं उस भाषा को यूज करिए शुरुआती टाइम पे। बाद में आप इंग्लिश में यूज करिए चलेगा, बट लोकल जब आप बिजनेस बना रहे हैं उस टाइम पे बेसिक जो आपके, अगर आप आसाम में रहते हो तो जो असमीज लैंग्वेज है उसके अंदर लिखिए, बंगाल में हो तो बंगाली में लिखिए, जो आपका लोकल लैंग्वेज है उसका आप डालिए वहां पे। ठीक है, इसका आपको ध्यान रखना है थोड़ा सा। तो ये पोस्ट करने का तरीका होता है। उसके बाद में स्टोरी का ऑप्शन आता है, तो वो भी मैं आपको बताऊंगा कि स्टोरी आप कैसे कर, कैसे लगा सकते हैं। जैसे मान लो कोई भी पोस्ट आपको स्टोरी पे लगाना है, तो जैसे यही पोस्ट हम ले लेते हैं, तो बहुत सारे लोग ऐसे जूम करके लगा देते हैं या फिर कैसे भी लगा देते हैं। आपको क्या करना है, इसको मिडल में करना होता है। आप इसको ऐसे मिडल में कर लीजिए। उसके बाद में आपको जो भी लिखना होता है, एग्री वगैरह, वो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे आपको म्यूजिक वगैरह ऐड करने का ऑप्शन भी मिल जाता है, तो अपनी पोस्ट में, अपनी फोटो में आप म्यूजिक वगैरह भी ऐड कर सकते हैं। पर ध्यान रखिए, जो वीडियो, जो पोस्ट आप कर रहे हैं उसको आप थोड़ा सा सही तरीके से सेट करके फिर पोस्ट करिए, ऐसे ही स्टोरी पे मत लगा दीजिए, इसका आपको ध्यान रखना है। instagram पे मैं आपको थोड़ा बता देता हूँ पोस्ट करने का तरीका। instagram पे पोस्ट कहाँ से होता है, नीचे जो प्लस का आइकन बना हुआ है आपको उस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपको वहां पे, जैसे मान लो आपको ये पोस्ट करना है, तो जब आप फोटो सेलेक्ट कर रहे हैं तो देखो अब ये जूम होके आ रहा है। अब बहुत सारे लोगों को ये ऑप्शन पता नहीं है, वो क्या करते हैं, जूम की जूम फोटो को ही अपलोड कर देते हैं। देखो यहाँ पे एक ऑप्शन आता है छोटा सा, इस पे आप क्लिक करेंगे तो वो फोटो छोटी हो जाती है, ठीक है। ये यहाँ पे इससे सेट कर सकते हैं आप इसको ऐसे आराम से, ये मिनिमाइज हो जाती है। उसके बाद में आपको यहाँ पे ये जो एरो बना हुआ है इस पे क्लिक करना है। जैसा ही आप इस एरो पे क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे कलर चेंज करने का ऑप्शन मिलेंगे, चाहे तो फिल्टर ऐड कर सकते हैं, अदरवाइज छोड़िए उसको। वही सेम चीज कैप्शन डालेंगे, हैशटैग डालेंगे हम जो Facebook पे डाला है वो चीजें। यहाँ से भी आप लोगों को टैग कर सकते हैं, मिनिमम 20 लोग यहाँ से टैग होते हैं। ओके, आप किसी को भी टैग करना है तो आप उसका यूजर नेम सर्च करिए और उसको टैग कर दीजिए। उसके बाद में आपको इस राइट पे क्लिक करना होता है। लोकेशन में आप लोकेशन ऐड करने का ऑप्शन आता है और आप डायरेक्ट Facebook से भी यहीं से पोस्ट कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि नहीं मैं तो सर Facebook और instagram पे अलग-अलग पोस्ट नहीं कर सकता हूं, तो डायरेक्ट instagram से ही आप Facebook पे पोस्ट कर सकते हैं और स्टोरी भी लगा सकते हैं। एक जगह से ही आपके दोनों काम हो जाएंगे। तो मैं तो इसी ऑप्शन को यूज करता हूँ, Facebook से ही instagram पे लगाता हूँ, तो आप भी इस चीज को कर सकते हैं। और यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपकी पोस्ट है वो हो जाएगी। तो इस तरीके से पोस्ट होता है। अब instagram पे चीज है वो है स्टोरी लगाना। तो स्टोरी आप कैसे लगा सकते हैं मैं आपको यहाँ पे थोड़ा सा बताऊंगा। स्टोरी आप कैसे लगाएंगे। कोई भी फोटो आपने सिलेक्ट कर लिया, उसके बाद में सेम उसको मिडल में करना होता है, ठीक है, बीच में करिए, एकदम मिडल में। एक इतना ध्यान रखिए कि ऊपर से मतलब जैसा आपका उंगली होता है ना उतना साइज नीचे रखना है और नीचे से भी उतना ही साइज ऊपर रखना है, मतलब ऊपर नहीं होना चाहिए, नहीं तो वो दिखता नहीं है। तो उसको मिडल में करना है। आपको जो भी टाइप करना है वो आप यहाँ पे टाइप कर सकते हैं। ओके, उसके बाद में आपको यहाँ पे जैसे आपको कुछ भी टाइप किया आपने, बता देता हूं आपको।
ठीक है, हमने ये टाइप कर लिया। अब टाइप करने के बाद में देखो हम इसको छोटा बड़ा भी कर सकते हैं। यहाँ से देखो ऑप्शन आपको मिलता है, यहाँ पे इसके फॉन्ट भी आप चेंज कर सकते हो, अलग अलग तरीके के फॉन्ट का ऑप्शन आपको मिलता है। आप यहाँ से इसका कलर भी चेंज कर सकते हो, आप चाहें उस कलर में इसको कर सकते हैं, ब्लू जो भी आपको कलर है, और इसको आप यहाँ पे इस तरीके से डाल सकते हैं। जैसे मैंने अपने जो स्टोरी लगा रखे हैं वो मैं आपको थोड़ा सा दिखाता हूँ, तो आपको थोड़ा आइडिया हो जाएगा। जो मैंने आज अपने स्टोरी लगाए, तो आप यहाँ पे देखेंगे जो मैंने लिखा है इस तरीके से आप लिख सकते हैं और चीजें यहाँ पे शेयर कर सकते हैं। तो स्टोरी लगाने का राइट वे ये होता है। आप फोटोज को ना तो ज्यादा ऊपर करना है, ज्यादा नीचे करना, आप उसको मिडल में रखना है। तो इस चीज का आपको ध्यान में रखना है। तो ये Facebook और instagram पे पोस्ट करने के तरीके हैं। अब बात ये आती है कि पोस्ट आप कहाँ से लेके आएंगे, कौन सी पोस्ट करेंगे, कैसी पोस्ट करेंगे, तो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले आप खुद की फोटोज पोस्ट करिए, ठीक है, पर खुद की फोटो ज्यादा मत पोस्ट करिए। मैं आपको सजेस्ट करूंगा अगर आप वीक के अंदर एक ही फोटो खुद की पोस्ट करिए। खुद की फोटोज आपको बहुत कम अपलोड करनी है, क्योंकि जब आप खुद ही खुद की फोटो अपलोड करते हैं ना, तो लोग क्या करते हैं, थोड़ा सा लोगों के अंदर एक अलग तरीके की भावना आ जाती है। वो फिर आपसे बात करते हैं तो वो सोचते हैं कि यार ये बंदा खुद ही खुद की कहानी बताता रहता है, खुद ही खुद को दिखाता रहता है, तो थोड़ा अलग तरीके का माइंडसेट लोग बना लेते हैं। तो आपको क्या करना है, मिक्सअप में पोस्ट करना है। खुद की फोटोज वीक में एक बार पोस्ट करिए, ठीक है, और नहीं भी करेंगे तो चलेगा। फिर पोस्ट कौन सा करना है, सबसे पहले मोटिवेशनल पोस्ट करिएगा। ऐसी पोस्ट जिनको देख के लोगों को अच्छा फील होता है, जिनको देख के लोग मोटिवेट होते हैं, वो फोटोज आपको अपलोड करनी है। उसके अलावा इंस्पिरेशनल जो पोस्ट होती है, जैसे आपने कोई वीडियो देखा, उसको देख के अगर आपको अच्छी फीलिंग आती है, आप इमोशनल फील करते हैं, या फिर जो सारा जो बिजनेस आपका निकलेगा वो फीलिंग से निकलेगा कि सामने वाला आपका चैट देख के कैसा फील करता है, आपका मैसेज देख के या फिर आपकी स्टेटस देख के कैसा उसको फील होता है, उससे आपका पूरा बिजनेस निकलेगा। तो जो आप पोस्ट कर रहे हैं वो इंस्पिरेशनल होनी चाहिए, मोटिवेशनल होनी चाहिए, खुद की फोटोज कर सकते हैं। उसके अलावा जो अवॉइड करना है वो नहीं करना आपको, धर्म राजनीति वाली पोस्ट नहीं करनी है आपको, किसी भी नेता को या किसी को भी प्रमोट नहीं करना है, कोई चुटकुले, कोई शायरी, ऐसी पोस्ट आपको नहीं लगानी है। हाँ, कोई पोस्ट ऐसी है जिससे सामने वाले के चेहरे पे स्माइल आएगी तो वो आप शेयर कर सकते हैं। बाकी चीजें दुख भरे गाने ये सब लगाना आप अवॉइड करें, क्योंकि ये तो बाकी जनता कर रही है, आप भी ये करेंगे तो लोग सोचेंगे कि ये भी मेरे जैसा है, इसमें और मेरे में कोई फर्क नहीं है। तो ये सैड सॉन्ग वगैरह आपको सब अवॉइड करने हैं। आपको वही चीजें वहां पे पोस्ट करनी है जो लोगों की लाइफ में कुछ वैल्यूज ऐड करेंगी। कैप्शन जो ऊपर आप डालेंगे, पोस्ट बिना कैप्शन के आप नहीं करें। जैसे मैं अपने कुछ टीममेट्स का पोस्ट आपको दिखाऊंगा यहाँ पे, ओके, सो जो भी हमारे टीममेट्स हैं वो आ, सही तरीके से पोस्ट करते हैं, जो भी कैप्शन वगैरह है उसके साथ में हैशटैग वगैरह यूज करके। तो आप भी इसी तरीके से जो भी आप पोस्ट हैं वो इसी तरीके से करेंगे, सही कैप्शन और इन सब चीजों के साथ में। आप Vestige की कोई अचीवमेंट है जैसे उनको भी आप शेयर कर सकते हैं। ठीक है, Vestige ने कभी कोई मीडिया में Vestige आई है उसको भी आप शेयर कर सकते हैं। पर फोटो और वीडियो अपलोड करना not a big deal. आप जो कैप्शन में डालेंगे ना वो बहुत इंपॉर्टेंट है। लोग कैप्शन को देख के पूरा पोस्ट देखते हैं आपका। आप कोई भी आपका पोस्ट पे आता है ना, पहले आपकी फोटो नहीं देखता है बॉस, पहले आपका कैप्शन देखता है। ये चीज आप ध्यान रखिएगा। आप जब खुद भी किसी का पोस्ट देखते हैं ना तो आपका ध्यान पहले कैप्शन पे जाता है। तो कैप्शन बहुत अच्छा यूनिक डालना बहुत जरूरी है और इसमें आपको अपना थोड़ा सा दिमाग है वो लगाना पड़ेगा। थोड़ा सा दिमाग लगा के करेंगे तो आपका काम हो जाएगा। ओके, दो चीजें अपनी हो गई हैं, दो पी हमने कवर कर लिए हैं, प्रोफाइल और पोस्ट। सवाल जो होंगे वो हम लास्ट में लेंगे जैसा कि सर ने बताया था। अब तीसरे पी पे चलते हैं, वो होते हैं लोग। ठीक है, कि कौन से लोगों के साथ में बिजनेस करें, कौन से लोगों के साथ में काम करें। तो आपको मैं कुछ चीजें सजेस्ट करूंगा। जो भी लोग जिनकी प्रोफाइल पे आप जाओगे और आपको लगेगा कि यार ये थोड़ा बच्चे टाइप, बच्चा टाइप है, थोड़े बच्चे की तरह है, तो उन पे आप फोकस ना करें, उनको फ्रेंड ना बनाएं, क्योंकि उससे आपका फ्रेंड लिस्ट इंक्रीज होगा और वो बच्चा आपके किसी काम का भी नहीं है। और जो बहुत ज्यादा एज में ज्यादा लोग हैं, जैसे कुछ लोग हो, होते हैं जो बहुत ज्यादा एज के हो चुके होते हैं, वो भी Social Media यूज करते हैं, तो उनको भी आपको अवॉइड करना है। आपको फोकस करना है ऐसे लोगों पे जो आपकी तरह दिखते हैं। यानी कि अगर मान लो मैं एक स्टूडेंट हूं तो मैं फोकस करूंगा ज्यादा जो लोग मेरे तरीके के हैं। अगर मान लो मैं एक डॉक्टर हूं तो जो लोग मेरी फील्ड से रिलेटेड है मैं उस पर ज्यादा फोकस करूंगा, क्योंकि जो मेरे फील्ड का है, जो मेरी तरह का है, मैं उसको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर सकता हूँ, मैं उसको बहुत अच्छे से समझा सकता हूँ। तो पहला पॉइंट तो ये ध्यान में रखो कि अपनी तरह के लोगों को ढूंढो। बाकी मैं सबको यही सजेस्ट करता हूँ कि आप मिक्सअप में फोकस करो। ऐसा किसी पर्टिकुलर कैटेगरी में बिजनेस नहीं निकलता है। जैसे मेरा जो रहता है कि मैं इस तीन स्टूडेंट्स को पकड़ूंगा, तीन मैच्योर लोगों से बात करूंगा, तीन हाउसवाइफ या फीमेल से बात करूंगा। तो एक डेली का रहता है कि इतने लोगों को ऐसे ऐसे फ्रेंड बनाना है और इतने लोगों से ऐसे ऐसे बात करना है। तो आप भी सेम तरीके से वो चीज कर सकते हैं। तो शुरुआत जो आपकी होगी बिजनेस की, जैसे आप, आप Social Media शुरू करोगे नया नया, तो आपको शुरू में किन लोगों को फ्रेंड बनाना है। ऑलरेडी कुछ फ्रेंड्स आपके होंगे, जैसे कि मेरे instagram पे कुछ लोगों को मैंने फॉलो कर रखा है जो कि मेरे फ्रेंड्स हैं। अब लेट सपोज मैं गया इनकी प्रोफाइल पे, अब ये मेरे फ्रेंड हैं, तो मेरे को क्या करना है, इनकी पोस्ट पे जाना है। और इन्होंने लेटेस्ट पोस्ट कब की, 14 मई को, यानी कि ज्यादा दिन पुरानी नहीं है, 15 दिन पुरानी है। मेरे को क्या करना है, इनकी फोटो पे जो लाइक आ रखे हैं ना उन पे जाना है, और इन लाइक पे जाके जिन लोगों ने इनको फॉलो कर रखा है, यानी कि ये कौन हो गए, मेरे दोस्त के दोस्त हो गए। तो पहला काम जो आपको करना है, आपके रिश्तेदारों की प्रोफाइल पे जाके, अपने दोस्तों की प्रोफाइल पे जाके उनके दोस्तों को दोस्त बनाना है।
उनके फ्रेंड्स को फ्रेंड बनाना है। तो इनके जो भी फ्रेंड है उनको मैं यहाँ से जाके फॉलो कर लूंगा। अब कुछ लोग बहुत कॉपी करने के लिए बोला जाता है, पर कुछ लोग बहुत महान होते हैं, क्या करते हैं, अपलाइन के दोस्तों को जाके फ्रेंड बना रहे हैं, डाउनलाइन के दोस्तों को जाके फ्रेंड बना रहे हैं। ऐसी गलती मत करना। जो लोग आपके बिजनेस में नहीं है, जो ज्वाइन है वो तो खुद करेगा अपना काम, जो ज्वाइन नहीं है उनके दोस्तों के दोस्तों को फ्रेंड बनाओ, राइट। तो जाके आपको फॉलो करना है। डेली कितने लोगों को फॉलो कर सकते हैं instagram पे? आप पंद्रह से बीस लोगों को फॉलो कर सकते हैं, उससे ज्यादा भी मत करो, कम खाओ पर अच्छा खाओ। अब फॉलो करते टाइम पे किस चीज का ध्यान रखना है, जैसे आप प्रोफाइल पे गए, अगर उसकी फोटोज वगैरह दिखा रहा है तो आप पता लगा लेंगे कि वो किस तरीके का इंसान है। बाकी instagram पे आपको ज्यादा चीजें दिखती नहीं है, तो उसकी प्रोफाइल फोटो को देख के आपको लगाना है कि हाँ थोड़ा प्रोफेशनल दिख रहा है, थोड़ा सही है, मेच्योर टाइप है, तो आप उसको फ्रेंड बना लीजिए। ये पहला तरीका हो गया। Facebook पे भी सेम चीज होती है, आपको दिखाता हूं मैं। आप यहाँ पे जाएंगे, आपकी फ्रेंड लिस्ट होती है, ऑल फ्रेंड्स पे क्लिक करेंगे, शॉर्ट पे जाके, ओके। अब कोई भी आपके फ्रेंड है, लेट सपोज ये मेरे फ्रेंड्स हैं, तो मैं इनकी प्रोफाइल पे जाऊंगा, इनकी जो लेटेस्ट पोस्ट है वो इन्होंने कब किया है, तीन दिन, छह दिन पहले। तो इनकी प्रोफाइल पे जो भी इनके फ्रेंड्स हैं इनकी प्रोफाइल पे जाके मैं देख लूंगा। अगर मेरे को लगेगा कि हाँ थोड़ा सा प्रोफेशनल है, थोड़ा सा मेच्योर है, उनको जाके मैं फ्रेंड बना लूंगा। Facebook पे आप रोज दस से ज्यादा फ्रेंड रिक्वेस्ट ना भेजें, पर रोज भेजें दस तो कम से कम, ठीक है। कैसे काम करता है ये पूरा सिस्टम वो मैं आपको समझाऊंगा लास्ट में कि इनका क्या रिजल्ट रहेगा, क्या इंपैक्ट रहेगा। तो डेली दस लोगों को फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजनी है इस तरीके से। तो पहला तरीका तो ये हो गया फ्रेंड्स ढूंढने का, कि दोस्तों के दोस्तों की प्रोफाइल पे जाके और इस तरीके से कर सकते हैं। दूसरा आता है कि आप जिस शहर में रहते हैं, जैसे कि मैं रहता हूँ जयपुर में, तो आप उसका नाम सर्च करिए। जैसे आपने सर्च किया जयपुर, ठीक है। अब जैसे आप जयपुर सर्च कर लेंगे तो आपको ऊपर बहुत सारे ऑप्शन मिलते हैं, post, people, group, event, photos, videos, page. आपको पेज पे आके रुकना है, और जैसे आप पेज पे आके आके रुकेंगे तो आपको बहुत सारे पेज आपको यहाँ पे मिलेंगे, जैसे ब्यूटीफुल जयपुर। अब जयपुर का पेज है तो मोस्टली जो लोग इसको लाइक करते हैं वो जयपुर के ही लोग हैं। सबसे पहले पेज को लाइक कर लें, ठीक है। और क्या करना है, पांच घंटे पहले ये अपलोड हुआ, इसके लाइक्स पे जाओ आप। जैसे लाइक पे जाओगे तो जो भी लोगों ने लाइक कर रखा है उनकी प्रोफाइल पे जाइए, देखिए थोड़ा सा और उनको फ्रेंड बनाइए। ऐसे भी आप लोगों को फ्रेंड बना सकते हैं, ठीक है। दूसरा तरीका, आपके एरिया में जो भी कॉलेज हैं उन कॉलेज के अंदर अगर आप अपना बिजनेस बनाना चाहते हो तो सर्च करो कॉलेज, उसके बाद में टाइप करो जयपुर। अब भाई जयपुर में मत लग जाना सब लोग, अपने अपने एरिया का बोल रहा हूं मैं, ठीक है। अब जयपुर में है हमारे विवेकानंद ग्लोबल यूनिवर्सिटी, ठीक है। इसकी पोस्ट पे जाऊंगा मैं तो इसका पोस्ट वाला सेक्शन ये रहा। इसने 21 घंटे पहले पोस्ट किया। अब इसको लाइक कौन करेगा? या तो जो वहां पे पढ़ाता है वो लाइक करेगा, या फिर जो पढ़ता है वो लाइक करेगा, राइट। जिसको इस यूनिवर्सिटी से मतलब नहीं है वो तो लाइक करेगा नहीं, जो इससे किसी ना किसी तरीके से कनेक्टेड है। अगर टीचर आए तो अपने लिए और भी अच्छी बात है, स्टूडेंट आए तो भी अच्छी बात है, जो अपने हाथ में आ जाए, अपने को तो यूनिवर्सिटी में घुस के बिजनेस करना है, ठीक है। जयपुर में एक यूनिवर्सिटी है, ठीक है, ज्योति विद्यापीठ वुमेन्स यूनिवर्सिटी। उस पूरी यूनिवर्सिटी के अंदर मेरा टीम है और पूरा फीमेल्स का यूनिवर्सिटी है, गर्ल्स का यूनिवर्सिटी है। तो उसमें मैंने इसी तरीके से एंटर किया था। तो इस तरीके से आप किसी भी कॉलेज, किसी भी यूनिवर्सिटी में अपना टीम बना सकते हैं। ओके, सेम instagram पे भी आपको ये ऑप्शन मिलता है बहुत सारे फीचर्स के साथ में, ठीक है। तो instagram पे हम चलते हैं। यहाँ पे सर्च वाले ऑप्शन पे मैं क्लिक नहीं कर पा रहा हूँ। ओके, यहाँ पे भी आपको सर्च का ऑप्शन मिलता है, अभी शायद पता नहीं क्यों नहीं खुल रहा है। तो उस ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे तो आपको वहां पे भी सर्च करने का ऑप्शन मिलेगा। आप सेम सर्च कर सकते हैं कॉलेज जयपुर, या जयपुर सर्च करेंगे तो जयपुर के जो भी पेज आते हैं तो उन पेज पे जाके आप लोगों को, जैसे संदीप माहेश्वरी जी का है, ठीक है, तो इनके ऊपर भी आप जाएंगे, लाइक्स जो आते हैं तो संदीप माहेश्वरी को वही लोग लाइक करते हैं जो कुछ ना कुछ ऐसा कर रहे हैं, जो अपनी लाइफ में कुछ अच्छा कर रहे हैं, जो पॉजिटिविटी में बिलीव करते हैं, वही लोग लाइक करते हैं। तो अधिकतर लोग तो यहाँ पे आपको NETWORK MARKETING वाले मिलेंगे, पर आप यहाँ पे जाके भी लोग ढूंढ सकते हो, विवेक बिंद्रा या फिर जो भी मोटिवेशनल स्पीकर्स है उनके पेजेस पे जाके भी, मोटिवेशनल पेजेस पे जाके भी आप लोगों को ढूंढ सकते हो। तो ये कुछ तरीके हैं। उसके अलावा मैं आपको बताऊंगा कुछ और तरीके, जैसे फीमेल्स को बहुत यहाँ पे प्रॉब्लम होती है, तो उनके लिए मैं बताना चाहूंगा, अगर आप फीमेल हैं और अगर आप नेगेटिविटी से डील कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि मैं आपको एक चीज बता देता हूँ, Social Media पे आपको बहुत अच्छे से अच्छे प्योर लोग भी मिलेंगे और Social Media पे बहुत खराब से खराब गंदे लोग भी आपको मिलेंगे, ठीक है। अगर आप दोनों सिचुएशंस को हैंडल कर सकते हैं, मेल से बात कर सकते हैं, तो आप उनको फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजिए। अगर आप नहीं भेज सकते हैं तो मत भेजिए, आप सिर्फ फीमेल्स और गर्ल्स से बात करिए, ठीक है। अभी आपको कहाँ पे मिलेंगे, आपको जो सर्च का ऑप्शन आता है ना, वहां पे आप सर्च कर लीजिए। जैसे मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे Facebook पे करके, सर्च का जो ऑप्शन आता है, आपको फीमेल्स कहाँ से मिलेगी? यहाँ से आप सर्च करो कलर्स टीवी, सबके घर में चलता है, ठीक है। इसके पेज पे चले जाओ, ठीक है, पोस्ट पे जाना है आपको। अब कौन लाइक करता है इसको, कलर्स टीवी को? जो फ्री में रहते हैं, घर पे मजे करते हैं, वही लोग इसको लाइक करते हैं। तो यहाँ पे आपको बहुत सारी फीमेल्स है वो मिल जाएंगी, जो भी आपका टीवी सीरियल वगैरह आते हैं, जैसे यहाँ पे कोई सीरियल का पोस्ट अभी आया नहीं है, ठीक है। अब जैसे ये आ गया तो इसको मैक्सिमम गर्ल्स ने ही लाइक कर रखा है, तो आप किसी को भी जाके मैसेज कर सकते हैं डायरेक्ट, या फ्रेंड रिक्वेस्ट भेज सकते हैं, ओके। पर सबसे पहले अपने दोस्तों के दोस्तों पे आपको काम करना है, उसके बाद में आपको अपने रिलेटिव्स के फ्रेंड्स को फ्रेंड बनाना है, उसके बाद में अपने एरिया के अंदर काम करना है, फिर जाके दूसरे स्टेट में घुसना है। तो ये तीन तरीके हैं लोग ढूंढने के Social Media के ऊपर, और तीन पी हैं वो हमने कवर कर लिए हैं, प्रोफाइल, पोस्ट और पीपल। अब चौथा जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट आता है वो होता है प्रोस्पेक्टिंग की क्या बात करनी है और किस तरीके से बात करनी है, उसके ऊपर हम बात करेंगे, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। ये बेसिक जो तीन पॉइंट है, अगर आप उनको सही तरीके से करेंगे तभी ये चौथे वाला पॉइंट काम करेगा, नहीं तो आपको कोई भी आपसे बात नहीं करेगा, कोई भी आपको रिजल्ट्स नहीं आएंगे। अगर आपकी प्रोफाइल अच्छी नहीं है, अगर आप ये सोचते हो कि नहीं मैं तो अपनी प्रोफाइल अपडेट नहीं कर सकता हूं, या फिर मैं तो नई प्रोफाइल बना के काम कर लूंगा। कुछ लोग ऐसा भी सोचते हैं कि सर ये जो प्रोफाइल है ना, मैं इसको हटा देता हूं और मैं नई प्रोफाइल बना लेता हूं बिजनेस के लिए, तो वो भी गलत चीज है, क्योंकि जब आप Vestige को एक्सेप्ट ही नहीं कर सकते तो Vestige आपके लिए फिर नहीं काम करेगा। आपको एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि आप Vestige कर रहे हैं, आप डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री में हैं, या आपको अपनी प्रोफाइल पे दिखाना पड़ेगा पोस्ट के थ्रू, स्टेटस के थ्रू। क्योंकि बहुत सारे लोग जो जिनको आप जानते हैं वो लोग Vestige के बारे में सुनते हैं, पर उनको कोई इंसान नहीं मिल रहा जिसके साथ वो ज्वाइन कर पाए। तो आप दिखाएंगे तो कुछ लोग तो आपको सामने से ही बोलेंगे कि आप भी Vestige कर रहे हैं, मैं, मैंने सुना है इसके बारे में क्या होता है, ऐसे कुछ लोग मुझे सामने से बात करते हैं। तो आपको क्या करना है, अपनी प्रोफाइल अपडेट करनी है, और जो प्रोफाइल आप ऑलरेडी यूज कर रहे हैं उसी को अपडेट करना है, और एक्सेप्ट करना है खुद को पहले कि मैं Vestige करता हूं, मैं डायरेक्ट सेलर हूं और मैं डिजिटल तरीके से इस बिजनेस को बिल्ड कर रहा हूं। दूसरी चीज, आपको वहां पे अच्छे पोस्ट करने हैं। किसी से भी बात करने से पहले आपकी प्रोफाइल पे लगभग 12 अच्छे पोस्ट होने चाहिए, ठीक है। 12 के लिए क्यों बोल रहा हूं, क्योंकि ये जो आपका instagram का ये ऐसे दिखता है ना, यहाँ पे तीन लाइन आपकी भरी हुई होनी चाहिए, तीन चार लाइन, तो 12 पोस्ट आपको कम से कम कर लेनी है, ठीक है, Facebook और instagram पे। और डेली 10 लोगों को फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजना है Facebook पे, 10-15 लोगों को instagram पे फॉलो करना है, आपका डेली का काम रहेगा। अगर ये तीन चीजें आप अच्छे से करेंगे तो चौथा पॉइंट आपके लिए बहुत अच्छे से काम करेगा। अब Social Media काम कैसे करता है, क्या किसी को जैसे बहुत सारे YouTube पे वीडियोस अवेलेबल है, जो चीजें मैं आपको बताऊंगा वो आपको कहीं नहीं मिलेंगी, किसी भी YouTube वीडियो पे नहीं मिलेंगी, और मिलेंगी तो फिर वो मैंने ही बता रखी है। तो आपको क्या करते हैं, कुछ लोग हमें Social Media पे बताते हैं कि आप लोगों को फ्रेंड बनाओ और उसके दो तीन दिन में उनके साथ में बिल्कुल लगातार बात करो, उसके बाद में वो लोग आप में इंटरेस्ट लेंगे। ठीक है, ऐसा नहीं होता है, Social Media ऐसे काम नहीं करता है। मैं आपको पहले बताऊंगा कि Social Media पे सबसे पहले कम्युनिटी बनाइए। सबसे पहले क्या करना है, आपको एक कम्युनिटी बनाना है। आपको Social Media पे बहुत सारे फ्रेंड बनाने हैं। सबसे पहले Social Media एक दिन दो दिन का गेम नहीं है, आपको इस पे तीन से छह महीने इन्वेस्ट करने पड़ेंगे एक बहुत अच्छा लीड जनरेट करने के लिए Social Media के थ्रू। अगर आप तीन से छह महीने ढंग से आपने Social Media मैनेज कर लिया तो आप रोज के पांच से छह नंबर निकाल सकते हैं आराम से Social Media के थ्रू। और जैसे नॉर्मल जैसे मीटिंग्स होती है तो मैं जैसे बोला जाता है कि आप एक से दो गेस्ट लेके आइए। हमारी टीम में मैं लोगों को बोलता हूँ कि आप कम से कम बीस लोगों को इन्वाइट करिए मीटिंग में, तो बीस बीस Leads हम जनरेट कर लेते हैं एक से दो दिन के अंदर Social Media के थ्रू। तो वो कैसे होगा, तो सबसे पहले आपको एक कम्युनिटी बनाना है Social Media पे, यानी कि बहुत सारे ऐसे लोगों को फ्रेंड बनाना है जो इस इंडस्ट्री के अंदर नहीं है। जो लोग ऑलरेडी Vestige कर रहे हैं उनको फ्रेंड मत बनाइए, अगर वो आपकी डाउनलाइन या अपलाइन में नहीं आता है तो ठीक है। क्रॉस लाइन में या कहीं और घुसने का आपको जरूरत है ही नहीं। दूसरी कंपनी के लोगों को फ्रेंड बनाने का जरूरत नहीं है। आप वो लोगों पे फोकस करिए जो इस इंडस्ट्री को नहीं जानते हैं। अभी भी बहुत सारे लोग हैं और बहुत जनसंख्या है जो इस इंडस्ट्री के बारे में नहीं जानती है, जिसको जैसे आज मैं दस लोगों को सामने से बोलता हूँ कि आप Vestige के बारे में जानते हैं, तो आपको आठ लोग यही बोलेंगे कि नहीं जानते हैं, और दो लोगों को इन्फॉर्मेशन होता है, नॉलेज नहीं होता है। तो लोग नहीं जानते हैं Vestige को एक्चुअल में। तो आपको उन लोगों का कम्युनिटी बनाना है Facebook पे और instagram पे जो लोग इस इंडस्ट्री के बारे में नहीं जानते हैं। उसके बाद में आपको क्या करना है, कम्युनिटी आपने बना लिया, रोज फ्रेंड बना रहे हो, फ्रेंड सर्किल अपना बढ़ा रहे हो, उसके बाद में आपको रोज पोस्ट करनी है, वहां पे रोज पोस्ट करना है अच्छी अच्छी चीजें, तो वो कम्युनिटी देखेगी। तो क्या होगा कि कुछ लोग आपको सामने से पूछेंगे कि भाई तू करता क्या है, काम क्या है आपका, और सर और बोलते हैं कि सर ये क्या है, आप क्या करते हैं सर, ऐसा वो सामने से पूछते हैं। तीसरी चीज, आप रेगुलर स्टोरी लगाइए, दिन में तीन बार स्टोरी लगाइए। स्टोरी मतलब स्टेटस, व्हाट्सएप पे आता है ना स्टेटस लगाने का, वैसे ही Facebook instagram पे भी है। तो एक सुबह लगाइए नौ बजे, एक दोपहर में लगाइए और एक शाम में लगाइए। अभी तीन बार लगाने के लिए क्यों बोल रहा हूँ, आप सुबह लगाएंगे, आपके बाद में और भी लोग स्टोरी लगाते हैं तो आपकी स्टोरी नीचे चली जाती है। आप दोपहर में फिर लगा दो, आपकी स्टोरी फिर ऊपर आ जाएगी। फिर कुछ लोग लगा देंगे, आप शाम में फिर लगा दो, आपकी फिर ऊपर आ जाएगी। इससे क्या होगा कि आपकी स्टोरी ज्यादा लोग देख पाएंगे। तो ये सीक्रेट्स नहीं पता होते हैं लोगों को कि आपकी स्टोरी पे ज्यादा लोग कैसे देखें, आपकी पोस्ट को ज्यादा लोग कैसे देखें। तो टाइम होता है पोस्ट लगाने का, स्टोरी करने का, तो वो टाइम पे आपको लगाना पड़ेगा। सुबह के टाइम पे लगाइए एक स्टोरी, दोपहर के टाइम में एक स्टोरी लगाइए, शाम के टाइम पे लगाइए। तो कम्युनिटी बना लिया, आप रेगुलर पोस्ट कर रहे हो, रेगुलर स्टोरी लगा रहे हो, वो कम्युनिटी उसको देखती रहती है।
ठीक है, अब आपको क्या करना है, प्रोस्पेक्टिंग कैसे की जाती है इसको आप बेसिक तरीके से समझना। कोई भी पर्सन आपका फ्रेंड बना, ठीक है, तो फ्रेंड बनने के बाद में ऐसा नहीं कि उसी दिन उसके पीछे लग जाओ, उसको दो तीन दिन आपका फ्रेंड रहने दो, ठीक है, उसके बाद में उससे बात करना है। तब तक पुराने लोगों से बात करो। जैसे आपने आज किसी को फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजा, उसने आज एक्सेप्ट कर लिया, तो आज ही उसके पीछे मत लग जाओ, उसको दो तीन दिन फ्रेंड रहने दो। अगर आते ही आप किसी के पीछे लग जाओगे तो वो सोचेगा कि यार बड़ा चिपको आदमी है, पहले दिन ही पता नहीं क्या बेचने लग गया मुझे, क्या बताने लग गया। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, टाइम दो उसको। उसके बाद में उसको पहला मैसेज करो हाय, और हाय के साथ में एक और मैसेज आता है, hi brother, hi ma'am, hi sister, hi sir, ठीक है। तो कैसे कैसे यूज करना है, सर, मैम, ब्रदर, सिस्टर, ये सब चीजें कैसे यूज होते हैं और नाम से कैसे बोल सकते हैं, तो वो मैं आपको बताता हूँ यहाँ पे। तो नाम से तो देखो आप मत ही बोलो किसी को, किसी को इज्जत दोगे तो सामने वाला अच्छा फील करेगा। तो ब्रदर कहाँ पे यूज करते हैं? कोई भी बंदा जो आपकी एज का होता है, जो आपके एज का है, उसको आप ब्रदर बोल सकते हैं, हाय ब्रदर, या आपसे बड़ा है, थोड़ा यंग एज के अंदर है, तो उसको आप ब्रदर बोलिए, ठीक है। फीमेल है तो जैसे मैं स्पेशली जो मैरिड फीमेल्स होती हैं उनको मैं दीदी बोलता हूँ, ठीक है, हाय दी, ठीक है। और सिस्टर बोल सकता हूँ, हाय सिस्टर। तो सिस्टर तो थोड़ा अलग लगता है, तो आप दी बोलेंगे तो अच्छा रहेगा, हाय दी, इस तरीके से मैसेज करता हूँ जो मैरिड होती है उनको। और जो फीमेल्स अनमेरिड होती है उनको मैं उनके नाम से मैसेज करता हूँ, ठीक है, या फिर हाय मैम बोलता हूँ उनको, ठीक है। अगर कोई बड़ा प्रोफेशनल है, गवर्नमेंट का कोई बड़ा अधिकारी है या इस तरीके का कोई बंदा है, किसी कॉलेज का प्रिंसिपल वगैरह है, टीचर वगैरह है, तो उसको मैं सर या मैम से बोलूंगा। जो आपसे एज में छोटे हैं उनको भी आप ब्रदर बोलिए। और ये कुछ बेसिक चीजें हैं, मतलब जैसे अभी सर थोड़ी देर पहले दिखा रहे थे कि उसके अंदर एक चीज था कि जो संस्कार है तो वो आपके दिखाता है, संस्कार दिखाता है जब आप किसी को इस तरीके से बात करते हैं। बहुत सारे लोग मेरे को बोलते हैं कि सर मैं किसी को मैसेज करता हूँ तो वो गलत तरीके से बिहेव करता है। तो वो गलत तरीके से बिहेव इसलिए करता है कि आप उसको इस तरीके से बात करते हैं जैसे आप उसका इंटरव्यू ले रहे हैं। तो पहला मैसेज क्या होना चाहिए, जैसे मैंने अपनी एज के किसी बंदे को फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजी, उसने एक्सेप्ट किया, दो से तीन दिन बाद में मैंने उसको मैसेज किया हाय ब्रदर, तो उधर से मेरे पास रिप्लाई आएगा कौन, ठीक है, मोस्टली यही रिप्लाई आता है कौन, या फिर वो भी भेजेगा हाय। तो अगर वो बोलता है कौन, तो मैं उसको आराम से बताऊंगा कि दीपेंद्र सैनी फ्रॉम जयपुर, ठीक है। पूछ रहा है कि कौन, तो आप अपना नाम और अपनी सिटी का नाम बताओ। अगर वो सिर्फ हाई का मैसेज करता है तो उससे जो मेरा अगला सवाल होता है वो मैं उससे ये पूछता हूं कि आर यू फ्रॉम राजस्थान, ठीक है।
Are you from Rajasthan? अब कुछ लोग ऐसे पूछते हैं कि आप कहाँ से हैं, तो जब आप उससे ऐसे पूछ रहे हैं कि आप कहाँ से, तो इसका मतलब ये है कि आप उसका इंटरव्यू ले रहे हैं। लेकिन जब आप उससे ये पूछते हैं कि आर यू फ्रॉम राजस्थान, तो उसके पास में येस और नो का ऑप्शन होता है, ठीक है। वो रिएक्ट करेगा आपकी बात पे और वो सोचेगा कि यार ये क्यों पूछ रहा है, ठीक है। आपने पूछ लिया कि वो वहाँ से है तो बता देगा कि मैं राजस्थान से हूँ। अगर उसकी प्रोफाइल पे दिख रहा है कि वो गुजरात से है तो उसको पूछो आर यू फ्रॉम गुजरात, आप गुजरात से हैं। अब कुछ लोगों को इंग्लिश टाइपिंग नहीं आती है, वो इंग्लिश के मैसेज अच्छे से टाइप नहीं करते हैं, तो अपनी लोकल भाषा में Hindi में आप टाइप करिए, कोई बुराई नहीं है। गलत करने से अच्छा है कि आपको जो आता है आप वो करें, ठीक है। तो वो चीज आपको करना है। उसके बाद में आप उसको पूछेंगे तो येस नो आपका रिप्लाई करेगा कि वो कहाँ से है। और तीसरी चीज उसको आपको पूछना है कि आप क्या करते हैं। किसी भी पर्सन को जो आपका फ्रेंड है Facebook पे, आपको उसके बारे में तीन चीजें पता कर लेनी है। वो कौन है, वो कहाँ से है, वो क्या करता है। ये तीन चीजें आपको पता होनी चाहिए। उसके अलावा आप उसको कोई अप्रोच नहीं करेंगे, कोई कुछ भी नहीं बोलेंगे। ये तीन चीजें पहले पता कर लें, ठीक है। अब सामने वाला, जैसे आपने उससे पूछा कि आप क्या करते हैं, तो वो बोलता है कि मैं डॉक्टर हूँ, ठीक है। और वो आपसे पूछता है कि आप क्या करते हो। अगर वो पूछ रहा है कि आप क्या करते हो, तो फिर आपको उसको स्मार्ट आंसर्स देने हैं, जो कि मैं आपको अभी बताऊंगा। और अगर वो नहीं पूछ रहा है तो उसको आपको ओके लिख देना है, ठीक है। मैं आपको अभी पूरी चैट वगैरह सब चीजें दिखाऊंगा, तो आपको उससे अच्छे तरीके से समझ में आएगा। अब मान लो कोई स्टूडेंट है और वो आपसे पूछ रहा है कि आप क्या करते हैं, ठीक है। आपका जवाब डिसाइड करेगा कि वो आपके साथ काम करेगा या नहीं करेगा। अगर कोई स्टूडेंट है और वो आपसे पूछ रहा है कि आप क्या करते हैं, तो आप उसको जवाब दीजिए कि मैं स्टूडेंट्स की हेल्प करता हूं उनकी पढ़ाई के साथ में एक्स्ट्रा अर्निंग करने में। क्या बोलना है कि मैं स्टूडेंट्स की हेल्प करता हूं उनकी पढ़ाई के साथ एक्स्ट्रा अर्निंग करने में। सामने वाला पूछेगा कि कैसे, तो उसको आप बोलिए कि अपने प्रोजेक्ट के थ्रू। वो फिर पूछेगा कि आपका प्रोजेक्ट क्या है, तो this is my number, you can call और व्हाट्सएप मी। बस बात खत्म। नंबर दीजिए और कॉल करने को बोलिए। कोशिश यही करिए कि सामने वाला आपसे हमेशा पूछे, इस तरीके की बातें करिए कि सामने वाला आपसे सवाल पूछे। अभी मैं कुछ लोगों को देख, किसी को देख रहा था, अ, किसी ने, मतलब किसी ने मेरे को स्क्रीनशॉट भेजा था कि सर इसका क्या रिप्लाई दूं, तो उसने मैसेज कर रखा था कि आप क्या करते हैं, तो सामने वाले ने बोला कि मैं जॉब करता हूँ। तो उसने उसको क्या मैसेज किया कि जॉब से आपके सपने पूरे हो जाएंगे। डायरेक्टली उसने ये बोल दिया कि जॉब से आपके सपने पूरे हो जाएंगे। तो उसने बोला कि तो आप क्या चाहते हैं मैं मार्केटिंग करूं?
मतलब उसने गलत तरीके से उसको बोला। अगर कोई बोल रहा है जॉब करता हूँ तो उसको अप्रिशिएट की, अप्रिशिएट कीजिए। अपना जो Network Marketing बिजनेस है वो सेकंड सोर्स ऑफ इनकम के तौर पे आपको लोगों को दिखाना है। ऐसा मत बोलिए कि सिर्फ Network Marketing ही सब कुछ है। उसको ये बताइए कि ये सेकंड सोर्स ऑफ इनकम के तौर पे है। इस तरीके से आपको ट्रीट करना है लोगों को। जॉब को नीचा नहीं दिखाना है, जॉब कोई गलत नहीं होती है। कुछ लोग बोल देते हैं कि जॉब से कुछ नहीं होगा, जॉब में ऐसे अटके रहोगे। कुछ लोगों के मैसेज इस तरीके के होते हैं, तो ऐसे मैसेज आपको नहीं करने। अगर कोई बोलता है जॉब करता हूँ तो उसको बोले कि ओके ग्रेट, अप्रिशिएट कीजिए उसके काम को। अगर कोई बोलता है डॉक्टर, मैं डॉक्टर हूँ, तो उसको अप्रिशिएट कीजिए कि ग्रेट, आप तो देश के लिए बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, ठीक है। कोई बोलता है कि मैं आर्मी में हूँ तो उसको अप्रिशिएट कीजिए उसके काम को। कोई बोलता है मैं स्टूडेंट हूँ तो उसको अप्रिशिएट कीजिए, ओके ग्रेट, ठीक है। ये बहुत बड़ी चीज है। अगर कोई बोल, अगर आप सिटी को भी अप्रिशिएट कर सकते हैं। कोई बोलता है कि मैं जयपुर से हूँ तो उसको बोले कि वाओ पिंक सिटी, है ना, इस तरीके से। कोई बोले कि महाराष्ट्र से हूँ तो उसको भी आप अप्रिशिएट कर सकते हैं। गुजरात से है तो बोले कि गुजरात के तो हवा में व्यापार है। तो ऐसे कुछ लाइंस होती हैं जो आप अप्रिशिएट कर सकते हैं। तो अगर कोई स्टूडेंट आपसे पूछता है कि आप क्या करते हो, तो आपको जवाब देना है कि मैं स्टूडेंट्स की हेल्प करता हूँ एक्स्ट्रा अर्निंग करने में। अगर कोई जॉब वाला आपसे पूछता है कि आप क्या करते हो, तो उसको बोले कि मैं जॉब वाले लोगों को हेल्प करता हूँ उनकी जॉब के साथ एक्स्ट्रा अर्निंग करने में। सेम वो पूछेगा कि कैसे, तो उसको बोलो कि मेरे प्रोजेक्ट के थ्रू। उसके अलावा जैसे कोई हाउस वाइफ है तो वो आपसे पूछेगी कि आप क्या करते हो, तो उसको बोले कि मैं हाउस वाइफ को घर से अर्निंग करने में हेल्प करता हूँ, घर से पैसा कमाने में हेल्प करता हूँ, राइट। तो ये जब कोई आपसे पूछता है तो आपको ये जवाब देना है, ठीक है। अब आपने किसी के भी बारे में तीन चीजें जान ली कि वो कौन है, वो क्या करता है और कौन सी जगह पे रहता है। उसके बाद में उसको अपनी मीटिंग में कैसे लाना है, उसका बेसिक सा प्रोसेस है कि आपकी जो मीटिंग होती है ना, तो उसका जो पोस्टर बनता है वो इस तरीके से बनाया जाए। जैसे मैं अपनी टीम के कुछ पोस्टर आपको दिखाऊंगा कि मैं कैसे पोस्टर बनाता हूँ, ठीक है। तो जो पोस्टर होना चाहिए वो इस तरीके का कुछ बनना चाहिए जिसमें उनको पता चले कि अपन उनको क्या कर रहे हैं, उनके लिए क्या अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड करवा रहे हैं, ठीक है। और ये जो पोस्टर है जो आपकी अपलाइन जो भी बनाते हैं उनको आप बोलिए कि आप इस तरीके का पोस्टर बना के दीजिए जिसमें क्लियरली पता चले कि हम लोगों को क्या दे रहे हैं, यानी कि हम उनको फर्स्ट सोर्स ऑफ इनकम बनाने में हेल्प कर रहे हैं, उनको सेकंड सोर्स ऑफ इनकम बनाने में हेल्प कर रहे हैं, हम उनको आत्मनिर्भर बनाने में हेल्प कर रहे हैं। जो मीटिंग का पोस्टर है वो इस तरीके से डिजाइन होना चाहिए कि सामने वाला उसको पढ़े तो उसको पता चले। मीटिंग के जो पोस्टर बनते हैं सिर्फ उसको इंग्लिश में ही मत बनाइए, आपकी टीम में अगर बंगाली लोग हैं तो बंगाली में भी बनाइए, आपकी टीम में Hindi वाले लोग हैं तो Hindi में भी बनाइए, और इंग्लिश वाले लोग हैं तो इंग्लिश में भी।
Good morning friends, myself. Good morning. Good morning friends, myself.
Gupta ma'am आपका माइक ऑन है।
गलती से हो गया।
ओके ओके सो जिस पॉइंट पे हम बात कर रहे थे कि जो पोस्टर बनेंगे वो इस तरीके से बनाओ कि सामने वाले को पता चले। तो उस पोस्टर को हम यूज़ करेंगे सामने वाले को अपनी मीटिंग में लाने के लिए। जैसे कल मीटिंग है तो आज आपके पास में पोस्टर आ जाएगा। आपको क्या करना है, जिन भी लोगों से आपने पूछ रखा है कि वो क्या करते हैं, कहाँ से हैं, उनको वो पोस्टर मैसेज में भेजना है। तो वो पोस्टर जब उसको भेजेंगे तो आप, अगर वो इंटरेस्टेड होगा तो आपसे पूछेगा कि ये क्या है। अगर वो इंटरेस्टेड नहीं होगा तो वो आपको कोई रिएक्ट नहीं करेगा। तो अगर वो आपसे पूछ रहा है कि ये क्या है तो आप उसका, उसको अपना नंबर देके और उसको कॉल करने के लिए बोल सकते हैं और बदले में उसका नंबर लेके आप भी उसको सामने से कॉल कर सकते हैं। आपको किसी को मैसेज के थ्रू अप्रोच नहीं करना है, अपने पोस्टर के थ्रू अप्रोच करना है। अगर मैसेज के थ्रू अप्रोच करेंगे तो क्या होगा कि सामने वाला इंटरेस्ट नहीं लेता, क्योंकि आज के टाइम पे सब लोग ऑनलाइन ही कर रहे हैं इस बिज़नेस को, तो लोग क्या है, लोगों को गलत गलत तरीके से अप्रोच कर रहे हैं। तो आपको उनसे थोड़ा कुछ अलग करना पड़ेगा अगर आपको Leads चाहिए तो। तो क्या करना है आपको, उसको पोस्टर भेजना है। जैसे कोई भी पर्सन, जैसे मैंने उससे पूछ लिया कि आप राजस्थान से हैं, आप क्या करते हैं, उसके बारे में मेरे को पता लग गया। अब उसने मेरे से पूछा नहीं कि आप क्या करते हो, तो मैं उसको फिर मीटिंग का पोस्टर भेजता हूँ और वो मेरे को उसको देख के बोलता है कि ये क्या है, इसमें क्या होता है। मोस्टली लोगों के आपको रिप्लाई आएँगे अगर इस तरीके से करोगे तो। अब कुछ लोग ऐसे होते हैं जो पोस्टर देख के आपको कोई रिएक्ट नहीं करते हैं। जैसे मान लो कोई बंदा स्टूडेंट है, आपने उसको पोस्टर भेज दिया और उसके बाद में उसका कोई रिएक्शन नहीं आया, राइट? तो उसके बाद में आपको उसको अप्रोच करना होता है मैसेज के थ्रू। पोस्टर के बाद में भी अगर उसका रिप्लाई नहीं आया तो मैसेज के थ्रू अप्रोच करना होता है। जैसे स्टूडेंट है तो उसको आप क्या बोलेंगे, स्टूडेंट, जॉब और हाउस वाइफ, तीन तरीके के ही लोग मिलते हैं। उनको कैसे अप्रोच करते हैं मैं आपको बताता हूँ। अगर स्टूडेंट है तो उसको अप्रोच कैसे करेंगे, आप अपनी स्टडी के साथ साथ कुछ ऐसा करना चाहेंगे जहाँ से आप इंडिपेंडेंट बन जाएँ और आपको बहुत कुछ सीखने को मिले। अगर कोई पढ़ने वाला है तो उसको बोले कि पढ़ाई के साथ में कुछ ऐसा करना चाहोगे जहाँ से आप इंडिपेंडेंट बन जाओ और आपको बहुत कुछ नया सीखने को मिले, ठीक है? क्योंकि आज के टाइम पे हर स्टूडेंट इंडिपेंडेंट बनना चाहता है और हर स्टूडेंट नई चीजें सीखना चाहता है। दूसरा ऑप्शन है, जैसे कोई जॉब करता है तो उसको मैं क्या बोलता हूँ कि आप अपनी जॉब के साथ में कुछ ऐसा करना चाहोगे जहाँ से आप अपनी मंथली इनकम को बढ़ा सको। क्या आप अपनी जॉब के साथ में कुछ ऐसा करना चाहोगे जहाँ से आप अपनी मंथली इनकम को बढ़ा सको? एंड उसके बाद में जो हाउसवाइफ होती है तो मैं उनको ऐसे अप्रोच करता हूँ कि मैम आप घर से कुछ ऐसा करना चाहेंगी जहाँ से आप अर्निंग कर पाए, या आप घर से कुछ ऐसा करना चाहोगे जहाँ से आप अर्निंग करना चाहो, कर पाओ। अब कुछ लोग बोलने में भी गलती कर देते हैं। जैसे बोलेंगे कि आप कुछ करना चाहते हो और एक होता है चाहोगे, चाहते हो और चाहोगे। जैसे मैं किसी को बोलूं कि तुम मेरा दोस्त बनना चाहते हो, तो उसको ऐसा लग रहा है कि मैं उससे कुछ मांग रहा हूँ, ठीक है, मतलब उससे कुछ मांग रहा हूँ कि चाहते हो। और दूसरा मैं बोलूंगा कि आप मेरे दोस्त बनना चाहोगे, तो एक ये लग रहा है कि मैं उसको कुछ ऑफर कर रहा हूँ, ठीक है। तो आपको हमेशा चाहते हैं की जगह पे चाहोगे यूज करना है। क्या आप ऐसा कुछ करना चाहोगे जहां से आप घर से पैसा कमा सको? क्या आप कुछ ऐसा करना चाहोगे जहां से आप इंडिपेंडेंट बन पाओ और आपको बहुत कुछ नया सीखने को मिले? तो ये छोटी-छोटी चीजें जो आपको हेल्प करेंगी। Social Media पे जो मेरा शेड्यूल रहता है वो मैं आपको बताऊंगा। उससे पहले आपको मैं कुछ चैट्स दिखाता हूँ। हर तरीके की चैट्स हैं मेरे पास में, तो मैं आपको दिखाता हूँ जिससे आपको थोड़ा समझ आ जाएगा। ओके, सो ये पहला स्क्रीनशॉट है मेरे पास में, आपको मैं दिखाता हूँ यहाँ पे कैसे मैं आ, काम करता हूँ। मतलब मेरे पास में मल्टीपल तरीके हैं, तो मैं आपको जो बेसिक जो अभी लेटेस्ट में यूज कर रहा हूँ वो तो मैंने आपको बता दिया है पोस्टर वाला, बट ये कुछ पुराने तरीके हैं जिनको भी आप यूज कर सकते हैं। तो मैं थोड़ा सा अपना स्क्रीन रोटेट करके आपको दिखाता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ आए। ओके, सो ये पहला स्क्रीनशॉट आप देखिए, मैंने मैसेज किया हेलो अंकिता, ठीक है, लड़की है तो उसके नाम से या फिर मैम से मैसेज करते हैं। उसने हेलो बोला, मैंने पूछा आर you from Jaipur, इन्होंने बोला कि हाँ, ओके ग्रेट। मैंने पूछा क्या करते हो आप, तो इन्होंने बताया कि स्टडी प्लस जॉब। तो मैंने ग्रेट बोला और उनसे पूछा कि आप क्या जॉब करते हो, तो इन्होंने बोला कि मैं ब्यूटीक में जॉब करती हूँ, ठीक है। तो मैंने इनको फिर मैसेज किया कि एक्चुअली मैं अपने प्रोजेक्ट को पूरे इंडिया में एक्सपेंड कर रहा था, इसीलिए मैंने आपको मैसेज किया। तो ओके, तो फिर इन्होंने बताया कि ब्यूटीक में जॉब करती हूँ। ओके, उसके बाद में इन्होंने मेरे को कोई रेस्पॉन्स नहीं किया, तो फिर मैंने उनको मैसेज किया कि अपनी जॉब के साथ में कुछ ऐसा करना चाहोगे जहां से अपनी मंथली इनकम को बढ़ा सको, तो इन्होंने मेरे को जरूर बोला और सेम चीज मैंने इनको नंबर दिया और इसके बाद में इनका मेरे पास में कॉल किया। इन्होंने मेरे से पूछा कि कोई इन्वेस्टमेंट तो नहीं करनी पड़ेगी, तो मैंने बोला कि कोई इन्वेस्टमेंट नहीं करनी होती है। नेक्स्ट मैं आपको दिखाऊंगा। हाय, तो वही सेम चीज मैंने मैसेज किया, Are you from Jaipur? तो इन्होंने बताया कि वाराणसी से हूँ। तो मैंने बोला कि मुझे लगा कि आप जयपुर से हो, इसलिए मैंने मैसेज किया। तो मैंने पूछा कि क्या करते हो आप, तो इन्होंने रिप्लाई नहीं किया। अब बहुत सारी फीमेल्स को जब आप मैसेज करते हो तो आपको रिप्लाई नहीं करती हैं, मतलब आपने मैसेज कर दिया फिर उन्होंने रिप्लाई नहीं किया। तो उस सिचुएशन में फीमेल्स को क्या मैसेज करना होता है, या मेल को भी आप कर सकते हैं। मैं फीमेल्स को ये मैसेज करता हूँ कि आप कुछ भी गलत मत सोचिए, मैंने आपको सिर्फ बिजनेस पर्पस के लिए मैसेज किया है। क्योंकि मोस्टली फीमेल्स ऐसा सोचते हैं कि यार कोई ऐसे ही फालतू मतलब मैसेज कर रहा है, परेशान कर रहा है। तो इस तरीके से आप उनको ये मैसेज सेंड कर दीजिए ताकि वो कुछ गलत ना समझे कि कुछ गलत मत सोचिए, मैंने आपको बिजनेस पर्पस के लिए मैसेज किया। तो उन्होंने बताया कि मैं स्टूडेंट हूँ, इन्होंने अच्छे से बात की। तो मैंने इनको ऑप्शन दिया कि स्टडी के साथ में कुछ करना चाहोगे, वही इंडिपेंडेंट बन पाओ और आपको बहुत कुछ सीखने को मिले। तो मैंने इनको बताया और सेम मैंने इनको अपना नंबर शेयर किया और मेरे पास कॉल आया। तो ऐसे बहुत सारे तरीके हैं, मैं कुछ और यूनिक से आपको दिखाता हूँ। ओके, जैसे हाय वरुण, तो वही are you from Maharashtra, yes. तो मैंने पूछा क्या करते हो आप ब्रदर, ठीक है। तो ये सब चीजें इन्होंने बताई कि मैं ये काम करता हूँ, डिजिटल मार्केटिंग वगैरह। तो फिर मैंने इनको बताया कि मैं एक्चुअली अपने बिजनेस को पूरे इंडिया में एक्सपेंड कर रहा हूँ, सो इसलिए मैंने आपको मैसेज किया। तो उसने कोई रेस्पॉन्स नहीं किया। तो फिर मैंने उसकी तारीफ की कि आपने जो फोटोज क्लिक कर रखे हैं, ये फोटोग्राफर था, तो मैंने बोला कि आपने जो फोटोज क्लिक कर रखे हैं वो बहुत अच्छे क्लिक कर रखे हैं। तो इसने थैंक यू वगैरह बोला। फिर मैंने पूछा कि आप जो काम कर रहे हैं उससे आपकी कितनी अर्निंग हो जाती है, तो इन्होंने बोला कि मैं सात से आठ हजार रुपये कमा लेता हूँ। तो मैंने बोला कि आप इससे सेटिस्फाइड है? तो इन्होंने बोला कि आ, मतलब आप जो मोटिवेशनल स्पीकर्स वगैरह होते हैं उनकी तरह मतलब कैसे पूछ रहे हैं। तो इसने बोला कि मैं सेटिस्फाइड तो नहीं हूँ, बट इससे मेरा काम चल रहा है, मैं ज्यादा कमाना चाहता हूँ। तो मैंने इनको बोला कि आप ज्यादा कमाना चाहोगे? तो बोला कि यस। तो फिर सेम चीज मैंने इनको अपना नंबर शेयर किया और इनका मेरे पास कॉल आया। तो इसी तरीके से जो भी आपके रिजल्ट्स है वो निकलेंगे। आपको बस यहाँ पे थोड़ा सा कॉमन सेंस है वो यूज करना पड़ेगा, कुछ बेसिक चीजें हैं उनको ध्यान में रखनी पड़ेगी। जब भी आप किसी से बात कर रहे हैं तो सामने वाला जो आपसे पूछ रहा है उसके अकॉर्डिंग आपको रिप्लाई करने होते हैं।